अस्सलाम वालेकुम dear students, how are you today? You will be fine, I hope so. आज हम बात कर रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ। ये क्वेश्चन तकरीबन हर साल ही आ जाता है और इस क्वेश्चन का नाम है कन्वर्जन। एक्चुअली ये organic chemistry का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसमें आपको ये बताना पड़ता है या ये लिख के बताना पड़ता है कि आप कैसे एक ऑर्गेनिक कंपाउंड को किसी दूसरे ऑर्गेनिक कंपाउंड में कन्वर्ट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल क्वेश्चन आ सकता है कि अल्केन को अल्कोहल में चेंज करो, अल्कोहल को अल्केन में चेंज करो, आप अल्कोहल को अल्कोहल में चेंज करो बट कार्बन की तादाद मुख्तलिफ हो, आप कार्बोक्सिलिक एसिड से अल्केन बनाओ। मतलब इस तरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं। अच्छा, एक क्वेश्चन जो है वो ऑलरेडी हमारे पास एक्सरसाइज में दिए हुए हैं, यानी आपको वहाँ पे सॉल्व करने हैं। तो आज जो हम काम करेंगे वो ये है कि उसमें मैं दो बातों पर ख्याल करूँगा। पहले तो वो जितनी सिलेबस की आपके पास कन्वर्जन्स हैं वो कन्वर्जन मैं आपको करवा दूंगा। इस तरीके से वही कन्वर्जन ऑलरेडी मतलब ऑलमोस्ट वही आती हैं तो आपको समझ में आ जाएंगी। सेकंड जो बात है वो ये है कि इन कन्वर्जन के पीछे लॉजिक क्या है, आप किस तरीके से इनको हल कर सकते हैं। मतलब अगर अननोन भी आ जाता है या आपके दिल में कोई कन्वर्जन आ जाती है कि मैं इस कंपाउंड को दूसरे कंपाउंड में चेंज कर सकता हूँ तो कैसे करना है, तो ये वाली लॉजिक भी मैं आपको दूंगा। इसमें कुछ हमारे पास पॉइंट्स होते हैं, अगर वो पॉइंट्स आपको समझ में आ जाए तो ऑटोमेटिकली आप कन्वर्जन कर सकते हैं। थोड़ा बहुत नॉलेज ऑर्गेनिक आपको ऑलरेडी होना चाहिए, यानी जो चैप्टर्स में आपने पढ़ा है, क्योंकि कन्वर्जन एक ऐसी चीज़ है जिसको करने पर आपको अंदाज़ा होता है कि आपको ऑर्गेनिक वाकई में आती है या नहीं आती है। तो organic chemistry का जो सिलेबस का पार्ट है और उसमें जो कन्वर्जन है वो हम करेंगे। हो सकता है कि वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाए, तो तरीका ये है कि आप इसको क्या करेंगे, चंक्स में सुन लेंगे, क्योंकि मैं इसको चैप्टर में डिवाइड कर दूंगा। तो जिन जिन कन्वर्जन में आपको परेशानी है वो कन्वर्जन आप डायरेक्टली भी स्किप करके जा सकते हो, मतलब उसको डायरेक्टली पढ़ सकते हो। तो इस तरीके से आसानी हो जाएगी, या आप हर रोज़ थोड़ा थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा। तो ये सवाल एक्चुअली सिर्फ कन्वर्जन नहीं है, बल्कि ये समझ लें कि organic chemistry का निचोड़ है। तो यही आपने सीखना है। बाकी मैं आपको थोड़े प्लस पॉइंट भी बताऊंगा एंड के अंदर, यानी हम तकरीबन पाँच सात इवन मैक्सिमम टेन पेजेस के ऊपर मैं आपको बताऊंगा कैसे समराइज़ कर सकते हैं पूरी organic chemistry को। ठीक है जी, तो चलते हैं अपने आज की केमिस्ट्री की तरफ, यानी आज की कन्वर्जन की तरफ। कैसे हैं वो, सबसे पहले हम जिक्र करेंगे उन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स का जो आपको पता होने चाहिए, जिसके बगैर कन्वर्जन करना डिफिकल्ट हो जाती है। तो चलते हैं अपने आज के क्वेश्चन की तरफ। हमारे पास जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो हमें कंसिडर करने हैं वो ये हैं, ठीक है। In the conversion of the organic compounds, actually ये वो चीज़ है जिसके अंदर आपको अब ये बताना जा रहा है कि कॉन्सेप्ट क्या है, पीछे जो सोचना है वो सोच क्या चलेगी और आगे आपने कैसे उसको लेके चलना है, मतलब आपने उसको अंडरस्टैंड कैसे करना है। जैसे मिसाल के तौर पर हम ये कंसीडर करते हैं कि आपने organic chemistry पढ़ी है थोड़ी बहुत, ठीक है ना, और उसके मुताबिक आप कुछ फैसले ले रहे हो, आपने ऑलरेडी बहुत से रिएक्शन पढ़े हुए हैं और उन रिएक्शंस में से आपने कुछ क्या करना है, उनको समराइज करना है, निचोड़ करना है। ये एक पैरामीटर है क्या, कन्वर्जन। अगर आपको आती है तो समझो ऑर्गेनिक आती है, तो थोड़ा थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए कि भाई डीकार्बोक्सिलेशन क्या है, या फिर क्या कहते हैं अल्काइलेशन क्या है, या फिर क्लोरिनेशन क्या है, ठीक है। तो हम ऑलरेडी बहुत सारे चैप्टर पढ़ चुके हैं organic chemistry के, मेरे पास जितने भी मेरे चैनल पर लेक्चर मौजूद हैं आपने यकीनन थोड़े बहुत देख लिए होंगे या आपने कॉलेज पढ़े होंगे, तो उनको दिमाग में रखते हुए पुरानी बातों को मैं वो भी दोहराऊंगा ताकि आपके जो, जो भूल गए हैं वो आप कंप्लीट कर लो, ठीक है ना। लेकिन आपको थोड़ा बहुत अंदाज़ा होना चाहिए। जैसे कि मैं यहाँ बोल रहा हूँ कि हम ये कहते हैं कि increment of the carbon, increment of carbon का मतलब ये होगा कि आपने कार्बन की तादाद बढ़ानी है। अगर कार्बन एक है आपने दो कर लेने हैं, ठीक है जी, आपने तीन कर देने हैं, आपने चार कर लेने हैं, तो वो कैसे होगा? उसके लिए एक प्रोसेस होगा कि पहले आप क्लोरिनेशन करोगे और फिर आप वर्ट्ज़ सिंथेसिस करोगे, ठीक है। क्लोरिनेशन आमतौर पर क्लोरीन को ऐड करने का मतलब होता है और वर्ट्ज़ सिंथेसिस जो होता है वो आ, दो अल्काइल हैलाइड को सोडियम की प्रेजेंस के अंदर और ईथर की मौजूदगी में बनाना होता है, ठीक है। इसको हम रिएक्शन को करेंगे तो जो आ, आपको समझ नहीं आएगा तो वहाँ पर समझ में आ जाएगा, लेकिन फिलहाल इसे क्विक समरी देखते हैं कि हमने करना क्या क्या है आज। तो नंबर नेक्स्ट में कहता है कि आपने डिक्रीमेंट ऑफ द कार्बन के बारे में, यानी कार्बन की तादाद पहले ज़्यादा है, आपके पास दो है, तीन है, और अब आप क्या करना चाहते हो, उसे कम करना चाहते हो, तो ये कैसे होगा? डीकार्बोक्सिलेशन से हो जाएगा। फिर increment of the number of bonds, आपने बॉन्ड बढ़ाने हैं, आपके पास अल्केन है यानी एक सिंगल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड करने हैं, ट्रिपल बॉन्ड करने हैं, सिंगल से ट्रिपल करना है, डबल से ट्रिपल करना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा? बेसिकली यहाँ पर छोटे छोटे से प्रोसेस हैं, आप पहले ब्रोमिनेशन कर लो, अल्काइलेशन, देखो ब्रोमिनेशन कर लो या क्लोरिनेशन कर लो, एक ही बात होगी। तो फिर उसके बाद आप करो डीहाइड्रोहेलोजनेशन। अगर आपने ये दो प्रोसेसेस साथ कर लिए तो इसका मतलब ये है कि आपने एक बॉन्ड का इजाफा कर लिया। अगर आपने नहीं ट्रिपल बॉन्ड बनाना है, डबल बना लिया है, तो आप दोबारा से ये प्रोसेस दोहराओ, फिर एक बॉन्ड का इजाफा हो जाएगा, ठीक है। ये कैसे होगा इसको हम आगे रह के देखते हैं। एक और मेथड भी है that is called Kolbe's electrolysis. इसमें हम देखेंगे कि किस तरह से सिंगल बॉन्ड को डबल या डबल बॉन्ड को ट्रिपल किया जा सकता है, बट ये एक स्पेसिफिक समझ लें कि मॉलिक्यूल पर लगेगा, हर जगह हर एक मेथड नहीं लगेगा। तो जो जो मेथड लगेगा वो मेथड हम आगे जाके देखेंगे। अच्छा, नेक्स्ट हमारे पास जो अमल है, अगर आपको नज़र नहीं आया कोल्ब इलेक्ट्रोलिसिस तो आप ये देख लें। तो bromination plus hydrogenation will increase the bond, ठीक है, and Kolbe electrolysis also do this. The next one is the the fourth one is the decrement of the number of the bonds, यानी अब आपको बॉन्ड ज़्यादा है, तीन है, आपने तीन से दो करने हैं या दो से एक करना है, तो ये है जी डिक्रीमेंट। ये कैसे करोगे? डीहाइड्रोजिनेशन, मतलब हाइड्रोजन निकाल कर, जितना ज़्यादा आप हाइड्रोजन निकालोगे उतनी अनसैचुरेशन इंक्रीज करेगी। The next one is the increment of the carbon plus formation of the carboxylic acid, यानी इसमें कार्बन, देखो फॉर एग्जांपल आपको कहा जाता है कि जी मेरे पास एक कार्बन है, ये Methane है, मेरे पास Methanol है, और आपने एक नहीं दो कार्बन वाला कार्बोक्सिलिक एसिड बनाना है, तो फिर क्या होगा, आप दो कार्बन वाला कार्बोक्सिलिक एसिड भी बना सकते हो, ठीक है। यानी कार्बन की तादाद भी बढ़ेगी इसके अंदर, नंबर वन, और नंबर टू कार्बोक्सिलिक एसिड भी तैयार होगा। तो इसमें जो ये बेसिक आपके पास एक कंपाउंड है that is called Grignard reagent and it is reacted with the carbon dioxide. The same way एक और मेथड भी है कि अगर आप इस तरह साइनाइड ग्रुप को या नाइट्राइल ग्रुप को ऐड कर लो और फिर हाइड्रोलिसिस करो तो फिर भी ये काम किया जा सकता है। The number next is six number. तो six number is the oxidation of alkane. ये बहुत ही कमाल का रिएक्शन है। इसमें आपको अल्केन से अल्कोहल बन सक बनाया जा सकता है, अल्कोहल से एल्डिहाइड और कीटोन, और कीटोन या एल्डिहाइड से कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है ना। उल्टा भी किया जा सकता है कि आपने कहना है अल्कोहल से एल्डिहाइड बनाओ, ठीक है, या अल्केन से एल्डिहाइड बनाओ, दोनों बन सकते हैं। अभी नहीं, अल्केन से हमें बनाना है कार्बोक्सिलिक एसिड, तो वही बनाया जा सकता है। तो ये जो रिएक्शन है ना, ये बड़ा ही कमाल रिएक्शन है। इस रिएक्शन को आपने समझ लें कि आपकी जो organic chemistry हमारे एफएससी की स्पेशली, तो उसमें सबसे समझ लें कि इम्पोर्टेंट रिएक्शन है। ये दो रिएक्शन की सीरीज़ है, एक तो अभी बता रहा हूँ वो क्या है, याद कर लो। मैंने जब अपने जो पुराने लेक्चर्स दिए हुए हैं उनमें भी बहुत ज़्यादा एम्फसाइज़ किया है इसके ऊपर कि आप ये याद कर लो, इससे बहुत कुछ समझ में आता है। तो नंबर वन, आपने कहना है कि अल्केन की ऑक्सीडेशन से अल्कोहल बनेगा, अल्कोहल की ऑक्सीडेशन से एल्डिहाइड बनेगा और एल्डिहाइड की ऑक्सीडेशन से कार्बोक्सिलिक एसिड बनेगा। अल्केन से एल्डिहाइड, या तरतीब से चलो, अल्केन से अल्कोहल, जैसे कि हमने यहाँ पर देखा, तो अल्केन से अल्कोहल, अल्कोहल से एल्डिहाइड, ठीक है, और एल्डिहाइड से कार्बोक्सिलिक एसिड बनाया जा सकता है। ये दिमाग में रख लो, यानी कि आप ये समझो आपके पास यहाँ पर एक क्या होगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, जैसे के एम एन ओ फोर और साथ सल्फ्यूरिक एसिड या K two C R two O seven, तो आप जस्ट ऑक्सीडेशन करते जाओ, ठीक है, मतलब ये प्रोसेस होने दो ऑटोमेटिकली, तो आप आखिर तक पहुंच जाओगे। तो सिंपल ऑक्सीडेशन ये सारा कुछ बनाएगी, ठीक है। जो नेक्स्ट हमारे पास प्रोसेस है that is reduction of carboxylic acid. अगर देखा जाए तो ऊपर वाले रिएक्शन में और नीचे वाले रिएक्शन में क्या है, रिवर्सिबिलिटी है। रिवर्सिबिलिटी का मतलब है कि वहाँ अल्केन से अल्कोहल, मतलब अल्केन से अल्कोहल बना रहे थे, अब उल्टा चलेंगे, अब अल्कोहल से अल्केन बनाएंगे, ठीक है। अब आप चाहो तो एल्डिहाइड से अल्कोहल बनाओ, तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, रिडक्शन, मतलब प्रोसेस ऊपर वाला ही है जिससे कि हमने ऑक्सीडेशन किया था, और रिडक्शन करने पर क्या होगा, carboxylic acid will change into the aldehyde and aldehyde will change into the alcohol and alcohol will change into the alkane. मतलब ये एक काइंड की रिएक्शन नहीं है, इसमें मतलब कहा जा रहा है कि अल्कोहल से अल्केन बनाओ बन सकता है, एल्डिहाइड से अल्केन बनाओ बन सकता है, एल्डिहाइड से अल्कोहल बनाओ बन सकता है। इस तरह कार्बोक्सिलिक एसिड के लिए भी यही बात होगी। अब the next one is the conversion, conversion of alkane. ये मैंने थोड़ा से पॉइंट्स लिखे हैं, मैं इंशाल्लाह आपको आखिर में जाते हुए ये सारी समझाऊंगा कि हम बेसिकली क्या चाहते हैं। देखो एक बात याद रखो, वो बात ये है कि अगर।
आपके पास आ, मतलब जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है उनमें जो सबसे बेसिक और पेरेंट मॉलिक्यूल्स होते हैं वो होते हैं अल्केन्स। अगर आप सब मॉलिक्यूल्स को जो भी आपने कन्वर्ट करने हैं अगर अल्केन में कन्वर्ट करना सीखो एक, और फिर अल्केन से सारे मॉलिक्यूल बनाना सीखो, मतलब आप एल्डिहाइड, कार्बोक्सिलिक एसिड या अल्कोहल फिनोल को आप अल्केन में चेंज करो और इस तरह जब अल्केन में चेंज कर लो तो फिर आपको यह आना चाहिए कि अल्केन से सब कुछ कैसे बन सकता है। तो यही आपको बताया जाएगा कि अल्केन से सारे कंपाउंड कैसे बन सकते हैं, ठीक है, अल्केन से सारे कंपाउंड कैसे बन सकते हैं। इसी तरीके से अगर आप आगे चलो और देखो अल्कीन से सारे कंपाउंड कैसे बन सकते हैं, अल्काइन से कैसे बन सकते हैं, अल्काइल हैलाइड से कैसे बन सकते हैं, ठीक है, अल्कोहल से कैसे बन सकते हैं। ये मैं आपको एक छोटी सी एक नोट्स की शक्ल में दे दूंगा, आप नोट्स देख सकते हैं वहाँ पर, ठीक है, और स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अगर नोट्स आपको लेने हो तो फिर आप मेरी वेबसाइट से भी वहाँ पर जाके ले सकते हैं, ठीक है। इसके बाद एल्डिहाइड से कैसे बना सकते हैं, कार्बोक्सिलिक एसिड से कैसे बना सकते हैं, और अगर आपके पास बेंजीन है तो आप कैसे बना सकते हो, ठीक है। तो ये जो आपके पास जो सारे मैंने लास्ट में बताए हैं, ये बेसिकली अगर आपको कोई भी मॉलिक्यूल आता है और वो मॉलिक्यूल जो है आपके पास, मतलब आपको फेवरेट लगता है कि यार मैं अल्कोहल से सारा बना लूँगा, मैं अल्डिहाइड हो मेरे पास सब बना लूँगा, मतलब आप एक पॉइंट से आगे जा सकते हो। बहरहाल ये एक लंबी बात है, बट बस इतना समझ लेंगे कि किस तरह से हम इसे सेटअप करेंगे, मैं आखिर में आके इसे बताऊँगा, ठीक है। फिर चलते हैं इसके बाद जो नेक्स्ट हमारे पास लास्ट पॉइंट आ रहे हैं, ये समझ लें आपके पास बोनस पॉइंट होंगे। इसमें लिखता है conversion chain from carbon and hydrogen, मतलब कार्बन और हाइड्रोजन से स्टार्टिंग लेनी है हमने और सब कुछ बना लेना है, ठीक है। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर देखो ascending and descending of the carbon chain, मतलब बात यहाँ पर यह है कि आप कार्बन को कैसे बढ़ाओगे, कार्बन को कैसे घटाओगे, तो ये भी आपके पास एक पूरे चेन रिएक्शन की शक्ल में आपको मिल जाएंगे। तो ये था जी आपके पास क्या चीज़ कि जो हमारा फ्रेमवर्क है उसमें क्या कुछ होगा, और अगर आप इन चीज़ों को बेसिकली सीख जाते हैं तो फिर हमारे रिएक्शन करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएंगे, ठीक है। चलते हैं अपने नेक्स्ट जो रिएक्शंस हैं, जो एग्जांपल्स हैं एक्चुअली वो हमारे पास ऑलरेडी हुई भी हैं, आपने जगह जगह पढ़ी हुई भी हैं, उन्हीं को थोड़ा सा कैटेगराइज करेंगे इसी तरीके से कमेंट कर कर यही सारी बातें जो अभी बताई हैं कि कहाँ कार्बन बढ़ रहा है, कहाँ कार्बन घट रहा है, किस तरीके से जो है वो फंक्शनल ग्रुप्स चेंज हो रहे हैं, ये सब कुछ हम सीखते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारे पास एक कन्वर्जन है, इस कन्वर्जन को आप जरा गौर से देखो। तो ये जी हमारे पास पहली एग्जांपल, बहुत ही इजी एग्जांपल है। वो क्या है कि आपने Ethane से बनाना है Ethene, ठीक है। यानी इसमें बेसिकली सबसे पहले क्या करोगे, सोचोगे करना क्या है। तो करना यह है कि जो हमने लास्ट अब ये भी थोड़े से पॉइंट्स पढ़े हैं, उन पॉइंट्स में हमने ये बात सीखी है कि देखो इसमें कार्बन की तादाद कितनी है Ethane के अंदर, दो, और Ethene के अंदर है दो, यानी ना तो आपने कार्बन की मिकदार बढ़ानी है और ना ही घटानी है, तो इसका मतलब है ये बात नहीं है। फिर इसमें क्या बात है? इसमें बात यह है कि Ethane और Ethene में देखा जाए तो बेसिकली क्या डिफरेंस आता है। देखो मिसाल के तौर पर हम ये कहते हैं कि आपके पास Ethane में एक कार्बन है और Ethene के अंदर दो कार्बन है, ठीक है। हाइड्रोजन पूरे पूरे लग सकते हैं कार्बन की वैलेंसी जस्टिफाई करने के लिए, उसको सोचा ना करें, बस कार्बन के मुताबिक चला करें और बॉन्ड्स के मुताबिक और फंक्शनल ग्रुप के मुताबिक ऑटोमेटिकली सब कुछ ठीक हो जाता है। तो देखो भाई, इसमें तरीका ये है कि आप ये सोचो कि ये जो आपके पास कार्बन है ये डबल, यानी डबल बॉन्ड कैसे बनाएगा, सही है। तो इसके लिए मैंने आपको थोड़ा सा हिंट दिया था, लेकिन अगर आप वापस करके देखो तो क्या समझ में आया। सबसे पहले आप करोगे ब्रोमिनेशन। ब्रोमिनेशन करने से क्या होगा, एक एच निकल जाएगा और एक बी आर आ जाएगा, ठीक है। और जो एच निकल जाएगा वो दूसरे बी आर से मिलकर एच बी आर बनाएगा। ये फर्स्ट स्टेप है। तो ये रिएक्शन एक स्टेप में भी हो सकते हैं, दो में हो सकते हैं, तीन में हो सकते हैं, एंड सो ऑन। इस तरह से नेक्स्ट स्टेप के जो रिएक्शन है वो कैसे काम करेंगे, वो ऐसे काम करेंगे कि आपने ये बना दिया जी जो रिएक्टेंट है, मैं ज़रा इसको अपने अंदाज में लिखता हूँ, ज़रा गौर कीजिएगा। देखो फॉर एग्जांपल ये आपके पास है सी एच थ्री, लेकिन मैं लिख रहा हूँ सी एच थ्री ऐसे, और यहाँ पर है सी एच सिंगल बॉन्ड और बी आर आपने ऐड किया है। अब सोचो कि आपने एच बी आर निकाल देना है, तो निकाल दोगे तो क्या होगा, ये वाला इलेक्ट्रॉन और ये वाला इलेक्ट्रॉन दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन आपस में मिल जाएंगे और मिल जाने के बाद कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड बनेगा। बाकी एच की गिनती आपने पूरी रखनी है, यानी कार्बन की वैलेंसी चार होती है। देखो अगर ये कर कर कितने डालने हैं हाइड्रोजन, वैलेंसी चार कर लो, ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगी। तो सिंपल सा इसे कहते हैं हाइड्रोजन का निकल जाना और ब्रोमीन का निकल जाना। किसका? हाइड्रोजन का यहाँ से निकल जाना एक और ब्रोमीन का निकल जाना, दैट इज कॉल्ड डीहाइड्रोहेलोजिनेशन। अगर ब्रोमीन को ऐड, अ, निकाल रहे हो तो डी हाइड्रोब्रोमिनेशन, क्लोरीन को निकाल रहे हो डी हाइड्रो क्लोरिनेशन। तो फिलहाल सिंपल सा हम लिख सकते हैं डी हाइड्रो हेलोजिनेशन। तो डी हाइड्रोहेलोजिनेशन सेकंड स्टेप, और फर्स्ट स्टेप क्या था, ब्रोमिनेशन। तो आपका मकसद हो गया हल, और आपने बना लिया क्या, C H two double bond C H two, यानी कि Ethene. और यही बात हमने अपने लास्ट जो पॉइंट्स थे उनमें पढ़ी थी, यानी जिसमें हमने ये कहा था कि अगर आप गौर से देखो तो ये कहा था कि अगर बॉन्ड बढ़ाना है तो पहले क्या करना पड़ेगा, ब्रोमिनेशन, और फिर क्या करनी पड़ेगी, डीहाइड्रोहेलोजिनेशन। तो अब आपको थोड़ा समझ में आया कि दो स्टेप्स कैसे करने हैं। अब चलते हैं हमारी नेक्स्ट कन्वर्जन की तरफ। नेक्स्ट कन्वर्जन क्या कहती है, जो नेक्स्ट कन्वर्जन है वो है Ethene टू Ethyne. मतलब आप दोबारा देखो, यहाँ कार्बन की तादाद दो है, इधर भी कार्बन की तादाद दो है, लेकिन अब डबल बॉन्ड से हमने क्या करना है, ट्रिपल बॉन्ड बनाना है। ये हमारा मकसद है, इंक्रीमेंट ऑफ द बॉन्ड. अब ये कैसे करोगे, अब ये ऐसे करोगे कि सबसे पहले जो ऊपर किया है ब्रोमिनेशन करोगे, और फिर क्या करोगे, डीहाइड्रोहेलोजिनेशन करोगे। वो कैसे, सेम टू सेम। देखो थोड़ा फर्क समझना, आपके पास क्या है, ब्रोमीन ऐड करनी है। पिछली दफ़ा क्या हुआ था, जब आप लास्ट टाइम इसको गौर से देखते हो तो उसमें एक्चुअली ये हुआ था कि एक H यहाँ से निकल गया था और ब्रोमीन ऐड हो गया था, दैट इज कॉल्ड ब्रोमिनेशन। ये भी ब्रोमिनेशन है। और ये जो आपके पास ब्रोमिनेशन है ये किसकी ब्रोमिनेशन है, अल्कीन की। इसमें दोनों के दोनों बी आर ऐड हो जाएंगे, यानी एक डबल बॉन्ड ख़त्म हो जाएगा पहले नंबर पर और ब्रोमीन ऐड हो जाएंगे। इसे कहते हैं वन टू डाइब्रोमोइथेन। अब ये तो फर्स्ट स्टेप हो गया। अब सेकंड स्टेप क्या होगा, वही पुराना वाला। इसके अंदर क्या होगा, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड की मौजूदगी में आपने क्या करना है, देखो इसमें आपने डीहाइड्रोहेलोजिनेशन नहीं करनी। इसके अंदर आपने, क्योंकि वो करेंगे तो फिर हमारे पास जो होगा वो मुख्तलिफ, इसमें भी आपने डीहाइड्रोहेलोजिनेशन नहीं करनी है। कैसे करोगे, देखो इस वाले कंपाउंड को मैं लिख के दिखाता हूँ। और सपोज करो कि आपके पास ये एक कार्बन है और इसके साथ लगा हुआ है सी एच टू, ठीक है। मैं सी एच टू को ऐसे करके लिख देता हूँ और ये भी आपके पास सी एच टू, ठीक है, और ब्रोमीन तो आपने इसमें ऐड किया है। ऐसे लिख लो इस कंपाउंड को। तो इस कंपाउंड को अगर ऐसे लिखोगे C H two B R C H two B R तो ये ज़रा आसान हो जाएगा। इसके बाद आप सोचो एक हाइड्रोजन निकालो एक ब्रोमीन, इससे निकालने से क्या होगा, एक बॉन्ड में इजाफा हो जाएगा, ठीक है, मतलब एक स्टेप में ऐसा होगा। और अगर आप एक स्टेप और लेते हो, यानी एक स्टेप और लेते हो, उसमें भी हाइड्रोजन और ब्रोमीन निकालते हो, डीहाइड्रोहेलोजिनेशन सेकंड स्टेप निकालते हो, तो इसकी वजह से एक बॉन्ड का इजाफा और हो जाएगा। देखो हम अपने कंपाउंड को देखते हैं, यहाँ पर क्या हुआ, उसने दोनों दफ़ा ये यानी दोनों रिएक्शन एक साथ कर दी हैं और एच बी आर निकला और एच बी आर, और बिल आखिर क्या हुआ, दोनों के दोनों बी आर निकल गए और एक एक ऊपर से एच निकल गया। तो बाकी क्या बचा, C H C H C H C H. और जाहिर सी बात है कार्बन को अपनी वैलेंसी जस्टिफाई करने के लिए ट्रिपल बॉन्ड डालना पड़ेगा या कह लो रखना पड़ेगा। और बाकी क्या होगा, एक बी आर मिल जाएगा के के साथ और इस तरह से दूसरा बी आर दूसरे के के साथ, तो दो के बी आर बनेगा। और जो बाकी दो हाइड्रोजन हैं वो दो ओ एच के साथ मिलकर बनाएंगे क्या, वाटर, ठीक है। मैंने अब जैसे आपसे अभी कहा है कि अगर आप नहीं भी लिखते बाई प्रोडक्ट, इसे लिखने चाहिए, अगर भूल जाते हैं तो गलत ना लिखिएगा, नहीं लिखते लेकिन आप वो लिख देते हो जो ज़रूरत है, यानी जो बनाने को कहा गया है। तो अगर ये बना लिया आपने, इसका मतलब ये कि रिएक्शन दुरुस्त हो गया, ठीक है। चलते हैं अपने नेक्स्ट रिएक्शन की तरफ। अब नेक्स्ट रिएक्शन क्या है, इसके अंदर है Ethyne टू Ethane. अब Ethyne में कितने कार्बन होते हैं, यानी दो, और बॉन्ड कितने होते हैं, तीन, और Ethane के अंदर कार्बन कितने होते हैं, दो, लेकिन बॉन्ड कितने होते हैं, सिंगल। यानी फिर आपको अब क्या नजर आ रहा है, डिक्रीमेंट, यानी कार यानी डबल कार्बन कार्बन बॉन्ड्स की जो डिक्रीमेंट है, कमी है, वो कैसे करेंगे। तो आप देखो इसमें करना ये है कि हाइड्रोजिनेशन करनी है, जिसके नतीजे में एक एक एच ऐड हो जाएगा और कार्बन के साथ जब दो दो यानी एक एक एच की बजाय दो दो एच हो जाएंगे तो ऑटोमेटिकली वैलेंसी जस्टिफाई करने के लिए सिर्फ दो ही बॉन्ड दरकार होंगे। ये आपके पास बन गया अल्कीन। तो ये एक रिएक्शन तो हो गया, यानी Convert Ethyne into Ethene. लेकिन मजीद आगे जा सकते हैं, Ethene से दोबारा से एच ऐड करने के बाद एक बॉन्ड ख़त्म किया जा सकता है। अब ये बन गया है अल्केन या कह लो Ethane. ठीक है, तो आपने अब क्या सीखा? आपने सीखा कि अल्काइन से, जो कि ये है, मैं जनरली बोल रहा हूँ अल्काइन, यानी अल्काइन से अल्कीन और अल्कीन से अल्केन बनाए जा सकते हैं, या सिंपली कहें कि Ethyne से Ethene और Ethene से फिर Ethane बनाया जा सकता है। ये है सिंपल conversions. अगर आप इन कन्वर्जन को गौर से देखो तो इनमें एक सिंपल पैटर्न था, यानी Ethane, Ethene और Ethyne, इन तीनों के दरमियान कन्वर्जन है। Ethane से Ethene बना सकते हो, Ethene से Ethyne बना सकते हो, Ethyne से Ethane वापस बना सकते हो। ठीक है, चलते हैं अपने नेक्स्ट कन्वर्जन की तरफ। तो जो हमारी नेक्स्ट कन्वर्जन है वो बहुत ईजी सी है, और वो ये है कि हमें बताना ये है कि सी एच फोर को, यानी कि Methane को, यानी एक कार्बन को हमें कन्वर्ट करना है किसके अंदर, Propanoic Acid के अंदर। यानी कि तीन कार्बन है हमारे पास और तीनों कार्बन मतलब वाला एसिड कहलाता है Propanoic Acid. अब इसमें अगर देखा जाए तो क्या तरीकाकार है? तरीका ये है कि इसमें पहले आपको सेंस लेनी है कि करना क्या है। करना ये है कि एक कार्बन है उसको वन टू थ्री कार्बन में कन्वर्ट करना है। यानी इस तरह से हम सोचें तो पता लगेगा कि कार्बन जो है वो आपके पास क्या है, बढ़ाने हैं, नंबर वन। नंबर टू, कार्बन सिर्फ बढ़ाने नहीं है बल्कि हमें यहाँ पर कार्बोक्सिलिक एसिड भी तैयार करना है। तो कार्बोक्सिलिक एसिड भी साथ साथ तैयार कैसे करेंगे, चलते हैं इस मेथड की तरफ। अब ये देखो कि मेथड, इसमें दो मेथड होंगे हमारे पास, मेथड वन और मेथड नंबर टू। ठीक है, दोनों मेथड्स को हम देखते हैं। इसमें काफ़ी हद तक कोई चेंज नहीं होता, यानी किसी एक जगह पर हमारे पास टू पॉसिबिलिटीज़ हो जाती हैं, उसी हिसाब से मेथड चेंज हो सकते हैं। तो आप किसी मेथड को भी अडॉप्ट कर सकते हो जो आपको ईजी लगता है। तो इसमें हम पहले बात करते हैं कि फर्स्ट मेथड क्या है। फर्स्ट मेथड ये है कि आपको लेना है Methane और सनलाइट में रिएक्शन करना है। ये एक फ्री रेडिकल मैकेनिज्म है, इसके बारे में पूरा आपको सेंस दिया जाता है कि प्रोपिगेशन पहले पर होता है, इनिशिएशन क्या है, फिर प्रोपिगेशन क्या है, फिर टर्मिनेशन क्या है। तो बेसिकली प्रोपिगेशन में हमें ये स्टेप्स मिलते हैं, जिसमें सी एच फोर से क्या होता है, एक एच निकल जाता है और सी एच फोर से एक एच निकल जाता है और सी एल आ जाता है, और फिर दोबारा से दूसरा एक एच निकल जाता है और फिर सी एल आ जाता है। इस तरह चारों के चारों सी एल भी निकल कर चार सी एल मजीद जगह पर आ सकते हैं। इस तरह से आपको मिलता है क्लोरोमीथेन, डाइक्लोरोमीथेन, ट्राइक्लोरोमीथेन, टेट्राक्लोरोमीथेन, ठीक है। तो ये डिफरेंट पॉसिबिलिटीज़ हैं। अगर आपको कोई रिएक्शन नहीं आता, उम्मीद है कि आपने जो सेकंड ईयर का कुछ हिस्सा पढ़ लिया होगा शुरुआत के अंदर, नहीं तो आप कोई भी रिएक्शन लिखा करें, यहाँ लिखें फ्री रेडिकल मैकेनिज्म, यूट्यूब पे सर्च करें, आपको ये मैकेनिज्म मेरा मिल जाएगा जहाँ हमने तरतीब से पढ़ा होगा। लेकिन अभी फ़िलहाल हम इसके रिजल्ट्स की तरफ आएंगे कि रिजल्ट्स कैसे फाइंड आउट करने हैं, मतलब क्या हमारा प्रोडक्ट है उसको हमने यहाँ पर फोकस करना है। तो देखो इसमें होता ही है कि आपके पास ये सी एच फोर है, तो आपने क्या किया, एक एच निकाल दिया और उसकी जगह पर सी एल आ गया। इस तरह आपने बना लिया मिथाइल क्लोराइड। इसको मिथाइल क्लोराइड भी कह सकते हैं और इसको अल्काइल हैलाइड भी कह सकते हैं। तो अपने दिमाग में अल्काइल हैलाइड रखा करें, इससे आप ब्रोमीन भी ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो अल्काइल हैलाइड जब होगा तो एक जनरल सेंस आपके पास आएगी। अच्छा, बहरहाल एक एच निकल गया और एक सी एल यहाँ से जो है वो बच गया, दोनों ने मिलकर एच सी एल बना लिया। ये हमारा एक फोकस प्रोडक्ट नहीं है, ये हमारे पास टारगेटेड नहीं है। अगर आप नहीं भी लिखेंगे तो काम चलेगा, बट कोशिश क्या करें कि बुक को फॉलो कर लिया करें। अब आते हैं नेक्स्ट स्टेप में। तो फर्स्ट स्टेप में आपने क्या बनाया, अल्काइल हैलाइड, एक कार्बन वाला हेलोजन। अब आप सोचो कि जो एक कार्बन वाला आपके पास हेलोजन है और ये भी वही है, क्योंकि ये समझ लें कि आपने दो मोल इस्तेमाल किए। अगर आप चाहें तो दो दफ़ा लिख सकते हैं C H three C L, ये लिखना भी काफ़ी है, बट यहाँ पे टू टाइम्स लिखा गया। इससे फ़ायदा ये है कि आप ये सोचें कि एक सी एल दोनों तरफ से निकलेगा, एक एक सी एल, और दो एन ए से मिलेगा, तो इससे बनेगा क्या, टू एन ए सी एल। बाकी जो बचा वो आपने मिलाकर लिख देना है, जैसा कि ये सी एच थ्री है और ये भी सी एच थ्री है, इन दोनों को मिलाएं और लिख दें। ये क्या तरीकाकार इख्तियार हुआ? ये अब आपने ये सीख लिया कि जब हमने कार्बन को बढ़ाना होगा तो हम कर देंगे क्लोरिनेशन और हम या ब्रोमिनेशन और हम कर देंगे ये रिएक्शन। इस रिएक्शन जो ईथर की मौजूदगी में हो रहा है, यही रिएक्शन कहलाता है वर्ट्ज़ सिंथेसिस, जो हमने शुरू में सीखा था। उम्मीद है कि आपको ये पता होगा। जैसे हम दोबारा से अगर देखना चाहें तो देख सकते हैं। मैंने आपसे कहा था कि इंक्रीमेंट ऑफ कार्बन अगर करना है आपने, जैसे कि ये इंक्रीमेंट ऑफ कार्बन है, तो इसमें क्या हुआ, नंबर वन क्लोरिनेशन या ब्रोमिनेशन फर्स्ट स्टेप, और second step is Wurtz synthesis. ये करने पर आपकी कार्बन की तादाद बढ़ जाएगी, इंक्रीमेंट ऑफ कार्बन हो जाएगी। तो भाई वही हमने कर लिया। लेकिन हमारा बेसिक मकसद क्या है इस कन्वर्जन को करने के लिए, तो आपको ये बताया गया है कि आपको एक कार्बन से दो कार्बन नहीं करने बल्कि तीन कार्बन करने हैं, तो एक कार्बन आपने मजीद बढ़ाना है, ठीक है। अब ये जो है ना एक कार्बन से तीन करना, ये एक इशू है। वो क्यों? क्योंकि वर्ट्ज़ सिंथेसिस की ये एक लिमिटेशन है, वो ये है कि हमेशा वो कार्बन की तादाद को डबल करती है, यानी कि वन से आपको कि टू कर देगी, टू से फोर कर देगी, फोर से एट कर देंगे, मतलब ये एक इवन नंबर ऑफ कार्बन चलेंगे। लेकिन अगर आपने ऑड नंबर ऑफ कार्बन करने हैं इंक्रीमेंट में तो वर्ट्ज़ सिंथेसिस काम नहीं आएगी। तो फिर आगे चलते हैं, क्या भाई आगे क्या होगा? फिर आगे ये करना है कि आपने दोबारा से सनलाइट में करनी है फ्री रेडिकल मैकेनिज्म, या आप कह लो कि आपने जो फर्स्ट रिएक्शन किया था ना, उस रिएक्शन को दोबारा से आपने दोहरा दिया। और क्या हुआ था, वहां पे भी अल्काइल हैलाइड बना था और यहाँ पे भी अल्काइल हैलाइड, बस फर्क ये है कि वहाँ मिथाइल क्लोराइड बना है और यहाँ पर इथाइल क्लोराइड बना है। ठीक है, सेम टू सेम, एक एच निकाला, एक बी आर डाला, और जो एच निकाला वो दूसरे बी आर के साथ मिलकर एच बी आर बनाएगा, जिससे कि यहाँ पर भी हुआ था। बस फर्क ये था कि वहाँ सी एल डाला था, यहाँ बी आर डाल दिया है, ऊपर भी सी एल डाला जा सकता है। अच्छा, फिर इसके बाद क्या करना है, इसके बाद आपने जब अल्काइल हैलाइड बनाया तो यहाँ पर आप कुछ लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। कंफ्यूज होने वाली बात इसमें कोई भी नहीं है। आपने समझो एक स्टेप को दोबारा दोबारा करना है, जैसे कि हमने कार्बन की तादाद को बढ़ाने के लिए क्या किया, पहले क्लोरिनेशन या ब्रोमिनेशन कर दी और फिर वर्ट्ज़ सिंथेसिस कर दी, एक स्टेप कंप्लीट हो गया, कार्बन बढ़ गया। अब दोबारा से हमने क्या करना है, मजीद कार्बन बढ़ाना है। तो उसके लिए क्या किया, उसके लिए हमने दोबारा से अल्काइल हैलाइड तैयार किया और अल्काइल हैलाइड को तैयार करने के बाद आपने मैग्नीशियम से रिएक्शन करवाया। ये एक प्रोसेस है जिसमें आप अल्काइल मैग्नीशियम हैलाइड या फिर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट तैयार कर लेते हो। तो ये आपके पास जो थर्ड के बाद फोर्थ स्टेप आ रहा है, इसमें आपने एक्चुअली आर, इसको आप कर लो आर और एम जी एक्स, यानी अल्काइल हैलाइड तैयार किया। एम जी तो एम जी ही रहता है और एक्स की जगह पे बी आर आ गया। अब क्या करोगे, अब ये करोगे कि आपने कार्बोक्सिलेशन करनी है, यानी आपने कार, आपने अल्काइल हैलाइड के जरिए बनाया क्या, नंबर वन याद कर लो, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, और ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का रिएक्शन करवा रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड के साथ। तो कार्बन डाइऑक्साइड रिएक्शन करने के बाद हमेशा कार्बोक्सिलेशन या कह लें कार्बन डाइऑक्साइड का बढ़ जाना, कार्बोक्सिलेशन हो जाती है, और इस तरह से आपके पास बन जाता है कार्बोक्सिलिक एसिड। मतलब अगर आपने कार्बन की तादाद ना बढ़ानी होती तो आप सिंपली जस्ट क्या करते, आपने सिर्फ कार्बोक्सिलिक एसिड बनाना होता, तो आप Grignard reagent and plus carbon dioxide. तो अगर हमारी फर्स्ट जो हमने पॉइंट्स पढ़े थे उन पॉइंट्स को देखें तो यहाँ पर एक चीज़ मैंने आपको समझाई थी और वो ये थी कि अगर हम इंक्रीमेंट कर लेते हैं, ठीक है, यानी कार्बन की और साथ साथ हमें कार्बोक्सिलिक एसिड भी बनाना है, तो क्या करना पड़ेगा, नंबर वन ग्रिग्नार्ड रिएजेंट तैयार करेंगे और फिर कार्बन डाइऑक्साइड से रिएक्शन करवा देंगे। तो ये भी आपके पास एक प्रोसेस था। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोसेस या नेक्स्ट स्टेप की तरफ कि नेक्स्ट स्टेप क्या कहते हैं। नेक्स्ट स्टेप ये कहता है मेथड टू में क्या करना है। तो मेथड टू में भी अगर देखा जाए कुछ स्टेप वैसे ही है, जैसे कि पहले नंबर पर हमने क्लोरिनेशन कर कर अल्काइल हैलाइड तैयार किया और दूसरे में वर्ट्ज़ सिंथेसिस कर कर कार्बन की तादाद बढ़ा ली। इस तरह जहां हमारे पास सिंगल कार्बन वाला अल्केन था, अब डबल कार्बन वाला अल्केन है, ये तो वहीं का वहीं रह गया। अब फिर क्या किया, फिर हमने दोबारा से सनलाइट में ब्रोमिनेशन की और अल्काइल हैलाइड तैयार कर लिया। अब के बार क्या करना है, अब के बार हमने ग्रिग्नार्ड रिएजेंट तैयार नहीं किया, बल्कि हमने अल्काइल यानी आर के अंदर सी एन का इजाफा किया है। और याद कर लो कि जब भी सी एन आपके पास होगा और सी एन की अगर आपने हाइड्रोलिसिस कर दी तो इसके नतीजे में कार्बोक्साइल ग्रुप या कह लो कि कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप बन जाएगा, ठीक है नहीं, ये वाली बात। और ये बात मैंने शुरू में भी आपसे की थी, जैसे कि हम यहाँ पे देखें कि दो मेथड थे हमारे पास। फर्स्ट मेथड ये था जो अभी मैंने डिस्कस किया, और सेकंड मेथड ये है कि अगर आपने ये तरीकाकार इख्तियार किया, मतलब पहले आपने सी एन या नाइट्राइल ग्रुप ऐड कर लिया और फिर हाइड्रोलिसिस यानी वाटर से रिएक्शन करवा कर करना है, तो तब भी आप कार्बोक्सिलिक एसिड बना सकते हो। तो ये भी एक कार्बन, एक कार्बन को बढ़ाया, मतलब यहाँ आप गौर कर रहे हो कि दो तरह के रिएक्शन है, इसमें दोनों रिएक्शन में कार्बन की तादाद बढ़ रही है। पहले में हम वर्ट्ज़ सिंथेसिस के जरिए से कार्बन की तादाद को डबल कर लेते हैं, और फिर मैंने आपसे कहा कि चूंकि तीन कार्बन हमने बनाने हैं, चार नहीं, तो फिर क्या होगा, हमें तीन कार्बन वाला कार्बोक्सिलिक एसिड चाहिए था, तो हमने दो मेथड अपनाए, या तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट और कार्बन डाइऑक्साइड, या फिर सी एन ग्रुप को ऐड कर कर उसकी हाइड्रोलिसिस कर दी जाए। दोनों सूरतों में सेम काइंड ऑफ रिएक्शन आपके पास बन जाएंगे। तो देखो भाई, इसमें भी ऐसा ही हुआ है। तो आप देखो मेथड वन और मेथड टू में बेसिक डिफरेंस क्या है। बेसिक डिफरेंस है लास्ट स्टेप, यानी कि वो स्टेप जिसमें हमने ग्रिग्नार्ड रिएजेंट तैयार किया और फिर कार्बन डाइऑक्साइड से रिएक्शन कर कर कार्बन की तादाद बढ़ा ली। और इसमें क्या किया हमने, कुछ ऐसा किया कि KCN के जरिए से नाइट्राइल ग्रुप ऐड किया और नाइट्राइल ग्रुप को हमने हाइड्रोलाइज कर कर कार्बोक्सिलिक एसिड में चेंज कर लिया। ये चीज़ें आपके पास हैं, कोशिश क्या करें, लिख लिया करें एक दफ़ा, साथ साथ पढ़ते भी रहा करें, लिखते भी रहा करें, इस यहीं के यहीं तैयार हो जाएगा, बाद में आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये बड़ी खास बात है। चलते हैं अपने नेक्स्ट कन्वर्जन की तरफ। जो हमारी नेक्स्ट कन्वर्जन है वो क्या कहती है, हमारे पास है C H three C H three यानी Ethane, और हमने तैयार क्या करना है, इथाइल, जिसमें चार दफ़ा इथाइल हो। यहाँ आप देखो, यहाँ आपके पास लिखा हुआ है Quaternary यानी चार दफ़ा, ethyl C H three C H two चार दफ़ा हो आपके पास, फोर टाइम्स। एंड अमोनियम का मतलब होगा नाइट्रोजन पर चार्ज है पॉजिटिव, ठीक है, और ब्रोमाइड यानी जैसे क्लोराइड ब्रोमाइड एक ही बात है, नेगेटिव चार्ज आएगा। तो ये एक्चुअली आपने तैयार करना है, कैसे तैयार करना है इसको हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि हमने स्टार्टिंग कहाँ से लेनी है, इसको एनालाइज करते हैं। तो स्टार्टिंग लेनी है हमने Ethane से। चार इसने लिखा है कि हमने फोर टाइम्स ये लेना होगा, जाहिर सी बात है, तभी जाकर हमारे पास ये इथाइल बनेगा। और बेसिकली इसमें कुछ हमने कार्बन की तादाद को बढ़ाना नहीं है, बट ये एक सीरीज़ का रिएक्शन है और सिंपल सा एक ही रिएक्शन है जिसको बार बार करना है। तो इसमें देखो क्या होगा, इसमें जस्ट ये है कि आपने फर्स्ट स्टेप है ब्रोमिनेशन, तो ब्रोमिनेशन कर ली। ब्रोमिनेशन करने का के बाद क्या हुआ, ब्रोमीन ऐड हो गई, एक एच निकल गया और एक बी आर के साथ मिलकर एच बी आर बनाया, ये वही बन गया जी अल्काइल हैलाइड, ठीक है, और या आप कह लो इथाइल ब्रोमाइड।
अब इथाइल ब्रोमाइड का रिएक्शन करना है अमोनिया के साथ। अब अमोनिया के पास क्या है, देखो अमोनिया के पास तीन हाइड्रोजन है। जो रिएक्शन की सीरीज है वो सिंपल सी है, एक एक एच निकालते जाओ और इथाइल को ऐड करते जाओ, ठीक है, यानी एक एक एच निकालो और उसकी जगह पे इथाइल ग्रुप को रिप्लेस करो। तो इसमें कुछ ये हुआ कि ये आपके पास क्या है, नंबर फर्स्ट रिएक्शन। इसमें हुआ क्या, देखो एन एच थ्री का एक एच निकल गया, वो बी आर से मिला, ये बन गया एच बी आर, तो बी आर निकल गया और एच, यानी आप सिंपल सा ऐसे समझ लो कि आपके पास यहाँ पर कुछ ऐसा है, एन एच थ्री को मैं ऐसे करके लिख रहा हूँ एन एच थ्री, ठीक है, और ये लोन पेयर है नाइट्रोजन के पास, और यहाँ हमारे पास क्या है, ये हमारे पास है अल्काइल यानी इथाइल, और इधर लगा लेते हैं ब्रोमाइड। अब आपने क्या करना है, एच बी आर निकाल देना है। जैसे ये निकाल दोगे एच बी आर, तो जो बाकी बचेगा वो क्या है, इथाइल, और उसको मिलेगा एन एच टू, ठीक है। ये रिएक्शन दोबारा करेंगे, जब रिएक्शन को दोबारा करेंगे तो कैसे करेंगे, आप देखो जो हमने पहले लिखा एन एच टू, ये रहा वो एन एच टू। अब मैं क्या कर रहा हूं कि इस एन एच टू में से एक एच दोबारा से अलग करके लिखूंगा। कैसे अलग करके लिखेंगे, यहां पर जैसे ऊपर लिखा था इस रिएक्शन में, और यहाँ क्या है, यहाँ पर वही जो हमने बनाया है, एक्चुअली क्या बनाया है, इधर आर है, आर का मतलब है इथाइल, ये दिमाग में रखना। और दूसरी तरफ क्या है, दूसरी तरफ भी वही है आर बी आर, यानी कि हमारे पास ये फोर टाइम्स होगा। अब क्या करोगे, दोबारा से एक एच और बी आर निकाल दोगे। अब क्या बनेगा, अब क्या बनेगा, अब वही एन एच, लेकिन पहले एक आर था, एक आर और आ गया, तो आप लगा दो आर टू, मतलब इथाइल टू टाइम्स, ठीक है, और एन के पास लोन पेयर भी है। दोबारा से इसको ले लेते हैं, यानी यही कंपाउंड दोबारा लेते हैं। अब के बार वही लिखेंगे एन और एच बाहर निकाल के रखेंगे, और इसके पास कितने आर हैं, इसके पास दो इथाइल हैं। रिएक्शन फिर दोबारा से वैसा ही होगा जैसे हम यहां पर बात कर लेते हैं आर और ये जी बी आर, फिर दोबारा से एच बी आर निकल जाएगा, और अब के बार नाइट्रोजन के पास दो तो आर पहले थे, एक आर और आ गया, यानी कि आर थ्री टाइम्स, ये थ्री इथाइल हो गया। अब क्या करना है, अब दोबारा से ये काम करना है, लेकिन आप कहेंगे सर इस दफा तो हमारे पास चलो आर तो तीन मौजूद हैं, लेकिन ये भी मौजूद है, चले आर बी आर, क्योंकि जितने मर्जी मॉलिक्यूल ले लो ये आप बना चुके हो, ठीक है, यानी आप अल्काइल हैलाइड बना चुके हो, इथाइल ब्रोमाइड बना चुके हो, अब जितनी दफा उसको रिएक्ट करवाना चाहो करवा लो। यहां पर क्या होगा, अब होगा ये कि आप तसव्वुर करो कि जो नाइट्रोजन है ये अपने इस लोन पेयर के जरिए से एक बॉन्ड बनाएगा। कैसे बनाएगा, आप तसव्वुर करो कि ये जो बॉन्ड है ना, इसमें दो इलेक्ट्रॉन हैं, एक आर का और एक बी आर का। अगर बी आर क्या करे, लेकर चला जाए इन दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन्स को, एक तो उसका अपना है, एक वो इजाफी ले गया, इसलिए चार्ज आ गया ब्रोमीन पर नेगेटिव। अच्छा, अब बाकी क्या बचा, बाकी आपके पास बचा ये वाला आर।
कौन सा वाला? ये वाला आर बच गया आपके पास, और इस आर पर एक इलेक्ट्रॉन की कमी है, या कह लो इस आर पर चार्ज आ गया पॉजिटिव। मैं जरा इसको अलग निकाल के रखता हूँ, आर पॉजिटिव कह लो या अभी कह लो, बात कुछ यूं होने लगेगी कि नाइट्रोजन कहेगा कि ऐसा करो आर भाई, आप मुझसे एक इलेक्ट्रॉन ले लो। अच्छा, अगर आर ये इलेक्ट आर ये इलेक्ट्रॉन ले ले तो क्या होगा, इसका नेगेटिव चार्ज हो जाएगा खत्म। अच्छा, लेकिन नाइट्रोजन पर चार्ज आ जाएगा पॉजिटिव। मैं लिखता हूं ये नाइट्रोजन पर चार्ज पॉजिटिव, लेकिन नाइट्रोजन कहेगा कि जो ये मेरे पास दूसरा वाला इलेक्ट्रॉन है, इस इलेक्ट्रॉन को भी हम दरमियान में मिलाकर एक बॉन्ड बना लेते हैं। ओके, इस तरह से पहले तो उसके पास तीन आर तो मौजूद थे और अब ये चौथा भी आ गया, तो मिलाकर लिखते हैं जरा इसको, यानी कि यहां पर एन जिस पर चार्ज क्या है पॉजिटिव, और आर कितने हो गए हैं फोर टाइम्स। अब क्या करेंगे, आर यानी कि इथाइल, मैं ऐसे करता हूं बल्कि इथाइल लिखता हूं, तो देखो भाई ये इथाइल सी एच थ्री आर की जगह लिख रहा हूं, सी एच टू कितने टाइम्स हो गए फोर टाइम्स, और इसके साथ एन पर चार्ज क्या है पॉजिटिव, और ये जो हमारे पास बी आर है ना, इसको भी साथ मिलाकर लिखो बी आर नेगेटिव। ये बन गया Quaternary ethylammonium bromide. ठीक है जी, और अब इसको दोबारा से हम देखते हैं अपने पास कि कैसे बात बनी। तो बात कुछ यूं बनी कि ये आपके पास है फर्स्ट रिएक्शन जो हमने पहले सीख लिया था। इसमें हमने क्या बनाया, एक्चुअल हमारा मकसद ये था कि फर्स्ट स्टेप में तो हमने बनाया इथाइल ब्रोमाइड, ये हमारे पास बहुत सारे हैं, इसमें से एक मिथाइल ब्रोमाइड हमने इस्तेमाल किया इस स्टेप में, फिर स्टेप इस स्टेप के अंदर, फिर हमारे पास थर्ड स्टेप के अंदर इस्तेमाल होगा और फिर फोर्थ स्टेप में, सब में ये इस्तेमाल करना है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, जो साथ साथ सीरीज चल रही है इसको देखते जाओ। यानी क्या मतलब हुआ, मतलब ये हुआ जो फर्स्ट आपके पास मॉलिक्यूल था, इस मॉलिक्यूल को, यानी पहले तुम्हारे पास ये अमोनिया था एन एच थ्री, इसमें से एक एच निकल के एच बी आर बन गया। समझो दोबारा दोबारा एच निकालते जाओ, जैसे अभी हमने सीखा है कि क्या क्या होगा, होगा ये कि एक एक एच निकलता जाएगा। ये वाला एच पहला एच है, ये आपके पास जो है, ये आपके पास पहला एच है, ये आपके पास दूसरा एच है, ये आपके पास तीसरा एच है, ठीक है, जो किसके साथ जा रहा है, बी आर के साथ, बी आर के साथ, बी आर के साथ, ठीक है। और फिर इसके बाद तीन क्या क्या निकलेंगे, एच बी आर थ्री टाइम्स निकलेंगे। तो ये आपको नजर आ रहा है यहाँ पर क्या हुआ कि पहला बी आर निकला फर्स्ट, फिर उसके बाद सेकंड एच बी आर निकला, फिर थर्ड निकला। तो इसकी कहानी तो हमने अलग कर दी। अब आ जाओ वापस, वो कहानी ये है कि जब H निकला तो बाकी इथाइल मिल गया N के साथ, फिर दोबारा से इथाइल मिल गया, अब दो हो गए एक और N के साथ, फिर तीसरी दफ़ा भी इथाइल मिल गया एक N के साथ। समझा मैं चुका हूँ, आप देख सकते हैं कि किस तरह से H निकल रहा है। और जब फोर्थ टाइम आया तो फोर्थ टाइम में क्या हुआ कि आपके पास यहाँ जब ये एक लास्ट वाला इस्तेमाल हो रहा है और इसके साथ रिएक्शन हो रहा है, तो अब H है ही नहीं नाइट्रोजन के पास, बल्कि उसका लोन पेयर इस्तेमाल हो रहा है। तो लोन पेयर के इस्तेमाल होने की वजह से नाइट्रोजन पर चार्ज क्या है, पॉजिटिव आया, ठीक है। और बी आर नेगेटिव चार्ज क्यों हो गया वो मैंने आपको पिछली एक्सप्लेनेशन में समझा दिया है। तो देखा जाए तो इस स्टेप के अंदर हमारे पास क्या है, जो रिएक्शन है वो बहुत इजी है, ये कोई इतना खास किस्म का कन्वर्जन नहीं है, बट कभी-कभी आप कंफ्यूज होते हैं तो उसको हमने सही कर दिया है। तो सिंपल सिंपल सा अमोनिया था, एक एच निकाला, दूसरा एच निकाला, तीसरा एच निकाला, बी आर को दिया, एच बी आर बनाया, और जो बाकी इथाइल था वो ऐड होता रहा उस एच की जगह पर जो अमोनिया से निकलता रहा। तीन दफा तो ऐसे हो गया और फोर्थ टाइम नाइट्रोजन ने अपना लोन पेयर इस्तेमाल करते हुए एक और इथाइल को अपने साथ मिलाया। इस तरह कुल चार यानी Quaternary इथाइल आपके पास बना। तो ये आपके पास Quaternary ethylammonium bromide जो हमने बनाया, ठीक है जी। बार बार प्रैक्टिस करें, प्रैक्टिस करने से आप इसे याद कर सकोगे, ठीक है। चलते हैं अपने नेक्स्ट रिएक्शन की तरफ। जो नेक्स्ट हमारे पास रिएक्शन है वो है कुछ ऐसे कि अब हमें तैयार करना है C H two double bond C H two, नजर ना आ रहा हो तो आप देख लो, C H two double bond C H two को आपने कन्वर्ट करना है किसके अंदर, देखो C H three, C H two, C H two, C H two और सी ओ ओ एच, नजर नहीं आता तो आप यहाँ पर देखो इसको कि ये आपके पास टोटल है C H three, C H two, C H two, C H two O H, बल्कि अल्कोहल है, ठीक है जी। तो अल्कोहलिक ग्रुप ऐड करनी है। इसमें आपको सिमिलर सिचुएशन नजर आ रही है क्या, एक तो कार्बन हमारे पास क्या है, दो है जो स्टार्टिंग मटेरियल में है, carbon number one and carbon number two, और जो आपके पास दूसरा स्टेप है लास्ट वाला, इसके अंदर देखो तो कार्बन कितने हैं, चार, तो कार्बन की तादाद बढ़ानी है। और second is that we have to change it into alcohol, तो अल्कोहल भी तैयार करना है। ये जी हमारे पास दो मकासिद हैं, इन मकसद को आगे लेके चलते हैं। तो इसमें सिंपली क्या है, हमने ऑक्सीडेशन किया ऑक्सीजन की मौजूदगी में, ठीक है। तो ऑक्सीजन क्या होगी, यहां से एक बॉन्ड तोड़ देगी और तोड़ने के बाद यहाँ पर ऐड हो जाएगी, दैट इज कॉल्ड एपॉक्साइड। अगर एथिलीन से या Ethene से बना रहे हो तो इसको हम Ethene एपॉक्साइड या एथिलीन एपॉक्साइड कह सकते हैं, Ethene ऑक्साइड ही बोल सकते हैं, ठीक है। तो एथिलीन एपॉक्साइड ये याद कर लो, जब एपॉक्साइड का वर्ड आएगा ना, एपॉक्साइड का, तो हमेशा ऐसा होगा, इस तरह की सिचुएशन बनेगी कि कार्बन कार्बन जुड़े होंगे और ऑक्सीजन एक ब्रिज के साथ अटैच होगा, ठीक है। तो ऑक्सीजन एज अ ब्रिज काम कर रहा होगा दो कार्बन को जोड़ने के लिए। अच्छा जी, ये हो गया जी एथिलीन एपॉक्साइड। अब आपने रिएक्शन करना है इसका ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ। अब आपने ग्रिग्नार्ड रिएजेंट जो है वो वाइजली चूज करना है। देखो दो कार्बन तो आपके पास हैं और चार चाहिए, तो आपको दो कार्बन यहाँ से लेने चाहिए। यानी अगर आपको सिर्फ एक कार्बन वाला मजीद ऐड करना होता तो फिर आप यहाँ पर C H three M G B R use करते, ठीक है। लेकिन अब चूंकि हमें कार्बन की तादाद चार करनी है तो हमने इसको दो कार्बन यहाँ पर लिए हैं। और इसी तरह अगर मजीद कार्बन चाहिए होते तो फिर आप C H three, C H two और सी एच टू मतलब मजीद भी ले सकते थे। तो ये आप चूज़ कर सकते हो अपनी मर्जी से, ये भी कमाल की बात है। अच्छा, फिर चलते हैं मजीद आगे, इसको ज़रा हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में ये जो हमारे पास हिस्सा होता है इसको हम कहते हैं आर, ठीक है। तो ये आपके पास है आर, और इस आर को हमने अटैच करना है किसके साथ, जिस पर चार्ज होगा पार्शियल पॉजिटिव। इस आर को जोड़ देना है, या आर में दो कार्बन हो, तीन हो, चार हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, सब जुड़ेंगे। किसके साथ, सी एच टू के साथ। अब ये सी एच टू पे अटैक होगा तो कार्बन की वैलेंसी तो पहले ही चार है, तो उसको एक वैलेंसी कम करनी होगी। इस तरह ऑक्सीजन पर चार्ज क्या आ जाएगा, नेगेटिव, ठीक है, ये ऑक्सीजन पर चार्ज नेगेटिव। और अब क्या हो रहा है, बस आप जोड़ो फिर C H three C H two, यानी C H three C H two, फिर दोबारा से C H two C H two जुड़ गया, और सी एच टू के साथ क्या आएगा वह ओ, ये ओ नेगेटिव चार्ज है, बात खत्म हो गया। अब जो बाकी सब बचा यानी एम जी बी आर, वो आखिर के अंदर आके लगेगा। अब इसकी करेंगे हाइड्रोलिसिस। ये समझ लो कि इसको दो टुकड़ों में कर देना है आपने, ओ एम जी बी आर को, ओ को दे देना है एच, तो ये आपके पास है पानी का समझ लें एच, और जो पानी का ओ एच है वो आपने दे देना है बाकी हिस्से को यानी एम जी बी आर को। तो एम जी समझ लो एक बकरी है और बी आर उसकी दुम है, ये तो हमेशा साथ साथ ही रहेंगे, ठीक है। और जो ओ एच है वो आपको वाटर से मिलेगा और एच यहाँ से भी वाटर को मिलेगा। तो आपने एक्चुअली एच ओ और ओ एच को तोड़ दिया, इसी को ही बोलते हैं हाइड्रोलिसिस। तो आपने हाइड्रोलिसिस की, ठीक है। इसमें थोड़ा सा आपको मैं बता दूं कि वाटर एक अच्छा एच टू ओ एक अच्छा इलेक्ट्रोलाइट नहीं है, तो उसमें हम डालते हैं एसिड, तो इन दोनों को मिलाकर बनता है एच थ्री ओ पॉजिटिव। तो इसलिए पानी की अच्छी आयनाइजेशन के लिए, मतलब एच और ओ एच बनाने के लिए हमें एच पॉजिटिव यानी एसिड का इस्तेमाल करना पड़ता है, इसलिए हम लिखते हैं एच थ्री ओ पॉजिटिव। कभी आप तीसरा एच ढूंढते जाओ तो उसमें जो एसिड है वो समझ लें पानी को आयनाइज करने के लिए एज अ कैटलिस्ट इस्तेमाल हुआ हुआ है। तो ये आपके पास था सिंपल सा रिएक्शन जिसमें हमने क्या किया, Ethene या एथिलीन को चेंज किया Butanol के अंदर। तो मैं लिख देता हूं कि हमने तैयार कर लिया है ब्यूटेन का ई हटाकर ओ एल, Butanol, और इसको वन Butanol भी बोल सकते हैं या Butanol भी काफ़ी रहेगा। चलते हैं अपने नेक्स्ट कन्वर्जन की तरफ।
लेकिन इससे पहले ये आपको मैं बताता चलता हूँ कि जब भी हम कन्वर्जन करते हैं, देखो इस कन्वर्जन को हम अपनी तरफ से नहीं कर सकते हैं, यानी कभी आप सोचो कि जो मर्जी दिल करे कर ले, नहीं, जो मर्जी नहीं कर सकते। अ, वैसे तो बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ होती हैं, आप डिफरेंट बुक्स पढ़ोगे तो आपको डिफरेंट मतलब मेथड्स मिल जाएंगे, लेकिन आप जो भी मेथड अप्लाई करो, तरीका यह है कि आपने वही रिएक्शन करना है जो रिएक्शन ऑलरेडी बुक में है। बस कन्वर्जन का थोड़ा सा सेंस ये होता है कि ये जो रिएक्शन होते हैं कन्वर्जन में दो तीन चार स्टेप्स में, वो अक्सर औकात होता है कि वो आपको एक ही साथ बुक में नहीं मिल रहे होते। जैसे कि आपने अल्केन बनाना है कोई भी, फॉर एग्जांपल Ethane, वो आपको एक अलग जगह मिल जाएगा प्रिपरेशन ऑफ Ethane में। लेकिन अगर आपने अल्कोहल बनाना है उसी स्टेप में कन्वर्जन में, लेकिन आपकी बुक में वो कन्वर्जन के साथ या उस रिएक्शन के साथ नहीं होगा, बल्कि किसी दूसरे चैप्टर के अंदर वो बन रहा होगा अल्कोहल। और हो सकता है कि आपको एक स्टेप और भी करना हो, अल्कोहल को कार्बोक्सिलिक एसिड में चेंज करना हो, तो आपको ये जो लास्ट स्टेप होगा कन्वर्जन का वो एक और चैप्टर में मिलेगा कार्बोक्सिलिक एसिड के। तो ये एक्चुअली ये है कि रिएक्शन तो आपके बुक्स में ही है सारे के सारे, बट वो आपने कंबाइन करके लिखने हैं, यही कन्वर्जन है। और इस तरह से आपको सेंस आ जाती है कि भाई आ, किसको, यानी फॉर एग्जांपल अल्केन को आपने चेंज किया है किस में, अल्कोहल में, तो अल्कोहल को कार्बोक्सिलिक एसिड में कैसे चेंज करेंगे। तो तीन चैप्टर्स की बातें हैं, अल्केन का चैप्टर अलग है, अल्कोहल का चैप्टर अलग है, कार्बोक्सिलिक एसिड का चैप्टर अलग है, लेकिन इनके अलग होने के बावजूद कन्वर्जन में आपने इसको इकट्ठा लिखना है। मतलब ये बात करने का मकसद मेरा ये है कि आप खुद से नहीं कर सकते, ठीक है, एक। और दूसरा, आपको जो क्वेश्चन यानी जो भी कन्वर्जन के स्टेप्स हैं वो अपने अपने चैप्टर से उठाएंगे तो उनके साथ साथ उनकी कंडीशंस भी लेकर आएंगे, मतलब कंडीशन भी बहुत ज़्यादा अहम रहेगी। जैसे मिसाल के तौर पर अगर आप इसी रिएक्शन में को देखो तो इस रिएक्शन में हुआ ये है कि यहाँ हमें कंडीशन लिखनी पड़ी है सिल्वर ऑक्साइड 300 डिग्री सेंटीग्रेड। तो आपने कहीं पर भी ऐसा नहीं करना कि रिएक्शन तो लिख दिया, रिएक्शन से प्रोडक्ट बना दिए और प्रोडक्ट को हमने टारगेट मटेरियल के ऊपर, देखो भाई जो बना रहे हो ना वो है टारगेट मटेरियल, कुछ बुक्स टी एम लिख देती हैं टारगेट मटेरियल, ठीक है, या टी एम से आ, के अलावा टी पी टारगेट प्रोडक्ट, तो ये तो बन जाता है, लेकिन कंडीशन को आपने लिखना नहीं भूलना। तो there is a simple way to express any reaction that you have to put all conditions on the arrow. ये हो सकता है कि बाय प्रोडक्ट ना लिखो, ये आपको छूट है, बट कंडीशन जरूर लिखनी पड़ेगी। चलते हैं अपने नेक्स्ट रिएक्शन की तरफ या कन्वर्जन की तरफ। The next conversion is is very simple conversion, ठीक है। इस कन्वर्जन में क्या है, इस कन्वर्जन में ये है कि आपके पास C H three, C H two, C H two, C L है, मतलब आपके पास है तीन कार्बन है तो वर्ड होता है प्रॉप, ठीक है ना, और।
अल्काइल हैलाइड है तो अल्काइल की तरह लिखो ना, प्रोपाइल, ठीक है, और साथ लिखना है क्लोराइड। तो ये आपको प्रो, ये भी इस तरह भी लिखा जा सकता है कि convert Propylchloride into Propene, तीन कार्बन है तो प्रॉप, डबल बॉन्ड है तो ईन, ठीक है, चेंज करना है। तो बेसिकली इसमें क्या है, कार्बन की तादाद को हमने घटाना बढ़ाना नहीं है, कार्बन की तादाद वही रहेगी, ठीक है। लेकिन क्या करना है, हमें सी एल को, इसको ज़रा देखो गौर से, हमें सी एल को हटाना है एक, यानी फर्स्ट हमारा टारगेट ये हो गया, और डबल बॉन्ड को लाना है। तो ये रिएक्शन बड़ा इजी सा है, इसमें पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ हम रिएक्शन करेंगे और रिएक्शन करने के बाद हम करेंगे डीहाइड्रोहेलोजिनेशन। ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। देखो मैं आपको अगर थोड़ा सा समझाऊं यहाँ पर, देखो डीहाइड्रोहेलोजिनेशन हमारा मकसद क्या है, हमने डबल बॉन्ड या कह लो बॉन्ड को बढ़ाना है। तो ये हमने लिखा था increment of number of bonds. तो इसमें बेसिकली ब्रोमिनेशन थी और डीहाइड्रोहेलोजिनेशन थी। अब देखो ये मैं समझाता हूँ ब्रोमिनेशन और डीहाइड्रोहेलोजिनेशन कैसे करनी है। इसी रिएक्शन को देखो, Propylchloride में लिख रहा हूं, ये आपके पास Propylchloride है, वन टू थ्री और प्रो, प्रॉप हो गया, ये सी एल, और ये आपके पास क्या है, एच लगाना है, एच लगाओ भाई, यहाँ पे कितने चाहेंगे सी एच थ्री, यहाँ कितने आएंगे सी एच टू, एक एच नीचे लगा दिया मैंने, बस यहाँ कितने एच आने, एक। अब आपने रिएक्शन किससे करना है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ। अब सिंपल सिंपल सी बात है, और वो ये है कि आपने के मिला देना है सी एल के साथ और ओ एच मिला देना है एच के साथ। तो ये तो वही बन जाएगा जैसे कि के सी एल और प्लस एच टू ओ। तो इसको जरा हम एक सेंस में देखें तो सेंस ये कहती है कि एक्चुअली हमने हाइड्रोजन भी निकाल दिया और सी एल भी निकाल दिया इस कंपाउंड से। तो इससे क्या होगा, एक इलेक्ट्रॉन इस कार्बन का और एक इलेक्ट्रॉन इस कार्बन का बच जाएगा और वही इलेक्ट्रॉन बनेगा एक मजीद बॉन्ड, क्योंकि एक बॉन्ड तो पहले ही था। किसके दरमियान, सी एच, और यहाँ भी हमारे पास आएगा सी एच, ठीक है, और इधर आएगा जी सी एच थ्री। इसमें कुछ एक कमी है, वो क्या की है, वो कमी ये है कि मैंने यहाँ पर एक एच कम लिखा था, सी एच टू सी एल है ना, तो यहाँ पे भी सी एच टू आ जाएगा, ठीक है जी। तो ये हो गया जी Propene, सिंपल सा। और इसको दोबारा से देखते हैं, हमारे पास कन्वर्जन है पोटेशियम हाइड्रोक्साइड अल्कोहल की मौजूदगी में, इसे कहते हैं alcoholic potassium hydroxide, alcoholic potassium hydroxide ऐसे भी लिखा होता है। और यहाँ पर एक चीज़ और भी आपने एक सेंस की है, और वो ये है कि हमने इस रिएक्शन के दौरान H भी निकाला है और Cl भी निकाला है, इसको हम एलिमिनेशन भी बोलते हैं। तो अब आपने ये याद रखना है कि एलिमिनेशन रिएक्शन कब होगी, वो तब होगी जब अल्कोहलिक पोटेशियम हाइड्रोक्साइड इस्तेमाल करेंगे। अच्छा, आपको कहे सर इसके अलावा भी कुछ होता है? हाँ जी, इसके अलावा भी होता है, एक्वस पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। अगर एक्वस पोटेशियम हाइड्रोक्साइड यूज़ करेंगे तो फिर क्या होगा, सब्सटीट्यूशन, ठीक है। वो जब आएगा तो वहाँ पर मैं आपको सिखाऊंगा। अभी फिलहाल चलते हैं वापस अपने कन्वर्जन की तरफ। तो नेक्स्ट कन्वर्जन वो क्या कहती है, जो हमारी नेक्स्ट कन्वर्जन है वो कुछ यूं है कि कन्वर्ट करो।
C H three C O O H को, ठीक है, थोड़ा सिंपल कर लेते हैं। C H three C O H का मतलब क्या है, देखें कितने कार्बन है यहाँ पर, दो, तो आप लिखो Ethane, E T H A N, ठीक है, ई नहीं लिखा, ई आपने लिखना क्योंकि यहाँ पे एक फंक्शनल ग्रुप है कार्बोक्सिलिक एसिड सी ओ एच, जब ये हो तो आगे लगा लेना ओ आई सी एसिड। तो ये आपके पास है जी एथेनॉइक एसिड, और इससे आपने बनाना क्या है, लास्ट में देखो लिखा है Propanoic Acid, ठीक है जी। अब Propanoic Acid और एथेनॉइक एसिड में डिफरेंस सिंपल सा है, आपको समझ में आ गया होगा। क्या समझ में आया कि यहाँ पर कार्बन की तादाद दो है और Propanoic Acid में कार्बन की तादाद तीन है, यानी हमें बेसिकली कार्बन की तादाद को बढ़ाना है और कार्बोक्सिलिक एसिड भी रिटेन रहे। ये कमाल की बात है। इसमें हमने क्या करना है, इसमें आप जस्ट सिंपली ऐसे कार्बोक्सिलिक एसिड को रिटेन नहीं कर सकते, तब्दील हो जाता है, लेकिन फिर उसको दोबारा से भी लाया जा सकता है। इसमें हमारे पास क्या है, सिंपल सा रिएक्शन है। सोडियम हाइड्रोक्साइड की मौजूदगी में आप तैयार करोगे सोडियम एसीटेट, यानी सिंपल सा H निकाल दिया और उसकी जगह पर Na लगा दिया, यह बन गया सोडियम एसीटेट, सॉल्ट बन गया। ये सॉल्ट हम ऑलरेडी भी काफ़ी दफ़ा सीख चुके हैं। देखो भाई, C H three C O O negative acetate और Na लगाया तो एस सोडियम एसीटेट। अब सोडियम एसीटेट का रिएक्शन करेंगे वाटर की मौजूदगी में इलेक्ट्रोलिसिस, इसको कहते हैं कोल्ब्स इलेक्ट्रोलिसिस। अब कोल्ब्स इलेक्ट्रोलिसिस के दौरान हमेशा याद रखिएगा कि जो सॉल्ट का आर है, जैसे कि इसका नाम है मिथाइल, यहाँ इथाइल भी हो सकता है, प्रोपाइल भी हो सकता है, वो जैसे ही ये इलेक्ट्रोलिसिस कंप्लीट होगी वो आर डबल हो जाएगा, ठीक है। ये वर्ट्ज़ सिंथेसिस जैसा है, लेकिन वर्ट्ज़ सिंथेसिस होती है शुरू किससे, अल्काइल हैलाइड से, लेकिन ये कहाँ से शुरू होगा, ये शुरू होगा हमेशा कार्बोक्सिलिक एसिड के सॉल्ट से। इसको हम कहते हैं monocarboxylic acid, salt of monocarboxylic acid. Sodium लगाया है तो sodium salt of monocarboxylic acid. अच्छा जी, बहरहाल ये आपके पास डबल आर तैयार हो गया। मतलब मकसद ये था कि हम तैयार कर लें दो कार्बन। अब दो कार्बन तो हो गए। अब सनलाइट में ब्रोमिनेशन की और क्या किया, देखो मकसद क्या है, ये हम ऑलरेडी रिएक्शन कर चुके हैं। अब आप लिख रहे हो ना साथ साथ अगर, तो आपको ये समझ में आना शुरू हो जाएगी कि हाँ ये तो हमने पहले भी कर लिया था। ये रिएक्शन बिल्कुल यहाँ तक चलते हुए सेम है। ओके सर वो कैसे, देखें सिंपल सी बात है, पहले स्टेप में ब्रोमिनेशन की, अल्काइल हैलाइड तैयार कर लिया, अल्काइल हैलाइड का रिएक्शन करवाया मैग्नीशियम से, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट तैयार कर लिया, आर एम जी ये वाला और बी आर या एक्स। और जब हमने पहले भी रिएक्शन किया है अभी ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का कार्बन डाइऑक्साइड के साथ, तो ऑटोमेटिकली वो बना था कार्बोक्सिलिक एसिड। तो देखो भाई ये बन गया जी कार्बोक्सिलिक एसिड। तो अगर आप सिंपली करना चाहो तो आपने क्या किया, देखो बेसिकली यहाँ पर सेंस क्या थी, यहाँ पर सेंस आपने ये रखी कि हमारे पास कार्बन की तादाद कम है, कार्बन की तादाद बढ़ानी है। कार्बन की तादाद डायरेक्टली कार्बो कार्बोक्सिलिक एसिड को या एसिड को वहीं रखते हुए नहीं बढ़ाई जा सकती।
तो आपको पहले कार्बोक्सिलिक एसिड से एक ऐसा तरीका अख्तियार करना था जिस तरीके से कार्बन की तादाद बढ़े। तो हमने इसको सीखा, हमारी बुक में कोल्ब्स इलेक्ट्रोलिसिस है। तो कोल्ब इलेक्ट्रोलिसिस में ये है कि आर और आर यानी कि जिसे मैंने अभी बताया आपको, वो मिल जाएंगे। तो इस तरह से आपके पास क्या हुआ, दो कार्बन तैयार हुए। इस दो कार्बन में तीसरा कार्बन भी डालना था, तो तीसरा कार्बन डालने के लिए हमने क्या किया, कार्बोक्सिलेशन की। और कार्बोक्सिलेशन कैसे करनी पड़ी, कार्बोक्सिलेशन डायरेक्टली अल्केन में नहीं होती या Ethane में नहीं होती, दो कार्बन वाले Ethane में नहीं होती। तो हमने क्या किया, उसको रिएक्ट करवाया किसके साथ, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ, यानी ग्रिग्नार्ड रिएजेंट को बनाकर कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट करवा दिया। तो ये था सिंपल वे, यानी पहले हमें दो कार्बन वाले को दो कार्बन वाले अल्काइल हैलाइड में और दो कार्बन वाले अल्काइल हैलाइड को दो कार्बन वाले ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में चेंज किया। ये मैंने जैसे आपसे कहा है अभी कि मैग्नीशियम जो है वो एक बकरी है और बी आर उसकी दुम है, हमेशा दुम साथ साथ ही जाएगी, तो इससे आपने घबराना नहीं है, बाकी चीज़ों का ख्याल रखना है कार्बन की तादाद को। तो कार्बन की तादाद यहाँ पर कितनी थी, दो। तो नेक्स्ट स्टेप में हमने क्या किया, नेक्स्ट स्टेप में हमने वो दो कार्बन को तीन ऐसे किया कि एक कार्बन डाइऑक्साइड का कार्बन लिया और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो एसिड बनाती भी है। तो अगर आप गौर करो, पुरानी बात जो हमने कॉन्सेप्ट में सीखी थी वो यही थी कि देखो हमने क्या करना है, कार्बन की तादाद को बढ़ाना है, तो फिर कैसे बढ़ाओगे, और कार्बोक्सिलिक एसिड ही बनाना है। तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट ये आपके पास पहले बताया मैंने, और कार्बन डाइऑक्साइड। तो रिएक्शन क्या हो रहे हैं, रिपीट हो रहे हैं। अब आप देखें ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बनाकर और रिएक्शन करवा दो कार्बन डाइऑक्साइड से, तो ऑटोमेटिकली कार्बोक्सिलिक एसिड भी बनेगा और साथ साथ कार्बन की तादाद में भी इजाफा हो जाएगा। चलते हैं यहाँ पे नेक्स्ट रिएक्शन की तरफ। तो जो हमारे पास नेक्स्ट है वो कुछ ऐसे है कि आपने तैयार करना है methanol से Ethanol. ओहो जी, ये बहुत आसान सा रिएक्शन है। इसमें भी देखो अभी हमने एक नेक्स्ट चीज़ पढ़ी है, यानी अभी जो हमने पढ़ा है वो हमने ये पढ़ा था कि एसिड है उसको एसिड में ही कन्वर्ट करना है, बट द कार्बन की तादाद को बढ़ाना है। अब देखो इसमें क्या है, इसमें भी कुछ ऐसा ही है कि आपके पास एक अल्कोहल है और आपने उसको अल्कोहल में चेंज करना है, लेकिन फ़र्क क्या है कि यहाँ पर कार्बन की तादाद एक है और Ethanol में कार्बन की तादाद क्या है, दो है। तो अब ये कैसे करोगे, इसमें बड़ा आसान सा तरीका कार है। तरीका ये है कि सबसे पहले आप लोगे methanol, उसकी करोगे ऑक्सीडेशन और ये बन जाएगा एल्डिहाइड। अब बोलोगे सर ये कौन सा रिएक्शन हुआ, ये वही पुराना रिएक्शन हुआ। देखो मैंने क्या सिखाया आपको, याद कर लो, शुरू से बताया था, मैं दोबारा दोबारा बताता जाता हूँ ताकि आपको याद हो जाए। नंबर वन, आपने क्या किया, अल्केन की ऑक्सीडेशन से अल्कोहल, अल्कोहल की ऑक्सीडेशन से एल्डिहाइड, एल्डिहाइड की ऑक्सीडेशन से कार्बोक्सिलिक एसिड। तो वो दोबारा पढ़ते हैं, अल्केन से अल्कोहल, तो अल्कोहल की ऑक्सीडेशन से क्या होगा, एल्डिहाइड। तो देखो भाई ये है आपके पास अल्केन, अल्कोहल और उसकी ऑक्सीडेशन आपने की और क्या बनाया, एल्डिहाइड।
याद रहे कि एक कार्बन वाला अगर अल्कोहल होगा तो एक कार्बन वाला ही एल्डिहाइड बनेगा। एल्डिहाइड की निशानी होती है जिसमें सी एच ओ होता है। अच्छा, अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। नेक्स्ट स्टेप क्या है? नेक्स्ट स्टेप ये है कि आपने C H three M G B R ले लिया। हो गया सर, ये क्या लिया? ये आपने अपनी मर्जी से लेना है। मैंने पहले भी कहा था ये आर है, ये आपके पास एम जी है और ये क्या है जी, बी आर. इसमें मिथाइल कितना लिया है? एक। भाई एक क्यों लिया है? क्योंकि एक हमारे पास ऑलरेडी था। जैसे ये एक कार्बन है और ये हमारे पास दूसरा कार्बन है, तो दो कार्बन जोड़ने हैं हमने। अब दो कार्बन जोड़ने के लिए क्या करोगे, रिएक्शन करवाओगे। ये क्या चीज़ है आपके पास, एच सी एच ओ, ये वो एल्डिहाइड है जो हमने पहला बनाया था। मतलब एक ये वाला और एक अपनी मर्जी से हमने लिया है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, और फिर इन दोनों को रिएक्ट करवाया। रिएक्ट करवाने के बाद वही पुरानी वाली बात, सी एच थ्री यानी कि आर जाके जुड़ जाएगा किसके साथ, सी के साथ। तो वाकई में आर जुड़ गया सी के साथ, सी एक और ये एच और ये भी एच, सी एच टू मतलब, ठीक है, तो मिला के बोलोगे। और ऑक्सीजन कार्बन की वैलेंसी जस्टिफाई करने के लिए यहाँ पर ये वैलेंसी शिफ्ट होती है, तो ऑक्सीजन पर चार्ज आ जाता है नेगेटिव। जो बाकी बकरी और उसकी दुम है वो एम जी बी आर साथ लगेगी। हाइड्रोलिसिस करोगे, हाइड्रोलिसिस करने पर वही पुरानी वाली बात, ओ को मिल जाएगा एच और उस बकरी को मिल जाएगा ओ एच, ठीक है, और ये आपके पास तैयार हो गया एथेनॉल। यानी अब आपने सीखा एक और बात, और वो ये जो आपने अच्छी तरह समझनी है कि अगर आप ग्रिग्नार्ड रिएजेंट लेते हो और ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का रिएक्शन करवाते हो किसके साथ, एल्डिहाइड के साथ, ठीक है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट प्लस एल्डिहाइड, तो क्या बनेगा, बनेगा अल्कोहल, ठीक है। दोबारा बात करता हूँ, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का रिएक्शन करवाओगे किसके साथ, एल्डिहाइड के साथ, तो बनेगा अल्कोहल, सही है, याद कर लो। अगर आप एल्डिहाइड लोगे Formaldehyde, इस तरह एक और बात सीखो, तो बनेगा प्राइमरी अल्कोहल, ठीक है। और अगर आप एसिड एल्डिहाइड लोगे तो सेकेंडरी अल्कोहल, और अगर आप क्या लोगे एसीटोन तो बनेगा टर्शरी अल्कोहल। तो आप तीनों अल्कोहल यहाँ बना सकते हो, ठीक है। अगर आगे आएगा तो आपको समझाएंगे, लेकिन फिलहाल समझ में आया प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी तीनों अल्कोहल यहाँ पर बन सकते हैं। चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। जो नेक्स्ट हमारे पास है क्वेश्चन, वो बड़ा इजी सा है, और वो क्वेश्चन कैसा है कि Ethanol को आपने चेंज करना है Methanol में। अब क्या हुआ, ओ भाई बड़ा अच्छा सवाल आया। अब आपके पास ये भी अल्कोहल है और ये भी आपके पास अल्कोहल है, ठीक है जी, दोनों अल्कोहल है। एक में क्या है, एक आपके पास क्या है, एक देखो कार्बन की तादाद है दो, ठीक है, और यहाँ कार्बन की तादाद है एक। अब ऊपर वाले रिएक्शन और नीचे रिएक्शन में क्या डिफरेंस है, वहां पर आपने एक कार्बन को चेंज किया था दो कार्बन में, और अब इस रिएक्शन में क्या है, इसमें भी अल्कोहल है लेकिन दो को चेंज कर रहे हो एक में, मतलब रिवर्स कैसे करना है, तो ये रिएक्शन भी आपके पास है। देखो इसमें हम एक तरह की एक गेम तरह खेल रहे हैं, कार्बन की तादाद को बढ़ाना है, कार्बन की तादाद को घटाना है, अल्कोहल ही रहे या कार्बोक्सिलिक एसिड ही रहे, तो कैसे करोगे। अब यहाँ देखो ये आपके पास क्या है रिएक्शन में सल्फ्यूरिक एसिड। अब यहाँ पर क्या स्टोरी है, यहाँ पर स्टोरी ये है सल्फ्यूरिक एसिड काम आता है एज अ डीहाइड्रेटिंग एजेंट।
ये अपने दिमाग में बिठा लो, यानी इसने पानी को रिमूव करना है। कैसे करना है, आप इसको यूं समझ लो कि इस कार्बन से OH और दूसरे कार्बन से एक H निकल जाएगा। तो खुद सोचो इधर कितने H बचेंगे, एक दो बचेंगे, ठीक है, एक निकल जाने के बाद तो CH2 और दूसरी तरफ भी CH2। तो कार्बन की वैलेंसी जस्टिफाई करने के लिए क्या होगा, दरमियान में डबल बॉन्ड आ जाएगा। तो ये जो डबल बॉन्ड आपको लगाकर दिखाया गया है ये इस तरह से आया। तो ये है सिंपल मेथड जिसके अंदर से आप इसे हम कहते हैं डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल, ठीक है। और जो प्राइमरी अल्कोहल होता है उसके लिए ये कंडीशन लगती है, और सेकेंडरी अल्कोहल होगा तो फिर थोड़ी लेस ड्रास्टिक कंडीशन होंगी, थोड़ी माइल्ड कंडीशन हो जाएंगी। वो आप अपनी बुक से देखोगे ताकि आपको उस रिएक्शन का कंपैरिजन हो जाए। फिलहाल मैं कंफ्यूज ना करने के लिए सिर्फ यही रिएक्शन आगे की तरफ लेके चल रहा हूँ। अब आपने Ethene बना लिया। अब आप Ethene वाले चैप्टर में जाएंगे तो वहां पर आपको नजर आएगा कि Ethene की ओजोनोलाइसिस की गई है, ठीक है ना। ये आपके पास हेडिंग होगी ओजोनोलाइसिस। अब ओजोनोलाइसिस में क्या होता है, ये पहला बनता है मोलोजोनाइड, ये एक अनस्टेबल कंपाउंड है, रीअरेंज होता है और बनता है ओजोनाइड। बस अगर आपको थोड़ा सा मुश्किल पेश आती हो तो आप बस इसके साथ लिखो Ethyne, ये जो C और C दो दफ़ा है ना, तो वर्ड बन गया एथ, और दरमियान में क्या है, डबल बॉन्ड है तो ईन, ये बन गया Ethene. आपने Ethene के साथ O3 यानी ओजोन लिखना है और डायरेक्टली ये बना देना है, ठीक है। इसी चीज़ को बुक ने कैसे लिखा है, अगर ये भी ना बनाओ तो ये बनाने के बजाय डायरेक्टली ये ही बना दो। ये और पहले वाले में यानी ओजोनाइड में कोई डिफरेंस नहीं है, बस फर्क ये है कि H को खोल के लिखा है। तो पहले स्टेप तो आपने क्या किया, फर्स्ट स्टेप में आपने डायरेक्टली ओजोनाइड बना लिया। अच्छा, नेक्स्ट स्टेप में क्या करोगे, आप जब वाटर से रिएक्शन करवाओगे तो समझो कि ये आपके पास O निकल गया, तो जब H2O को ये O मिलेगा तो ये बन जाएगा H2O2, और जो बाकी हिस्सा है ना इसको आपने अलग कर लेना है, यानी ये वाला हिस्सा अलग और ये वाला हिस्सा अलग तोड़ लेना है। तोड़ने के बाद क्या होगा, ये बनेगा, अगर एक तरफ का हिस्सा देखा जाए CH2O, देखो यही तो है C और ये आपके पास H2 हो गया और आखिर में ये O हो गया। तो ये कितनी दफ़ा बनेंगे, एक ये वाला साइड और एक इस साइड से CH2O, तो दो दफ़ा बनेगा, ठीक है। मैं इसको थोड़ा रेस कर देता हूँ ताकि आपको क्लियर रहे। तो ये आपके पास दो दफ़ा बनेगा। इसका नाम क्या है, इसका नाम है एल्डिहाइड। और एक एल्डिहाइड तो वही था जो मैंने आपसे कहा, ये एक एल्डिहाइड है, और अगर इसके साथ एक ही H लगा होगा तो Formaldehyde. अच्छा, अब Formaldehyde के साथ क्या करना है हमने, ठीक है, ये Formaldehyde के साथ हमने ये करना है कि ये आपके पास है Formaldehyde का हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन, तो सिंपल से ये होगी रिडक्शन। अब आपने एक बात याद कर लेनी है, ये मैंने आपको पहले भी सिखाया था, मैं दोबारा दिखाता हूँ आपको। देखो, जब हम कहते थे कि एक अहम रिएक्शन है और इस रिएक्शन में लिखा है रिडक्शन ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड, तो रिडक्शन ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड को ज़रा ज़रा इजी से समझ लेते हैं। देखो इसमें क्या होगा, इसमें होगा ये कि आपके पास कार्बोक्सिलिक एसिड की रिडक्शन से एल्डिहाइड आता है ना, तो इस तरह से एल्डिहाइड की रिडक्शन से क्या आता है, अल्कोहल। तो ये वाला जहन में रिएक्शन रखते हुए आप दोबारा से सीखो। देखो यहाँ पर क्या हुआ, ये आपके पास था एल्डिहाइड और एल्डिहाइड की आपने कर दी रिडक्शन, यानी हाइड्रोजन ऐड कर दिया, और इसके नतीजे में क्या बना, अल्कोहल। ये याद रखा जाए कि अगर एक कार्बन वाला एल्डिहाइड होगा तो एक कार्बन वाला अल्कोहल बनेगा। अगर आपको समझ नहीं आ रही तो आप समझा करो ये आपके पास है एक कार्बन वाला एल्डिहाइड, ठीक है। अब इससे आपने क्या बनाया, एक कार्बन वाला अल्कोहल, OH लगाते तो अल्कोहल। बाकी आप कहेंगे सर हाइड्रोजन तो लगा ही नहीं, तो हाइड्रोजन को लगा लो। यहाँ कितने लग सकते हैं, एक ही लग सकता है। यहाँ कितने हाइड्रोजन लग सकते हैं, तीन लग सकते हैं, सी एच थ्री। तो देखो हमने क्या बनाया, हमने Formaldehyde से हमने बनाया methanol. तो ये जी आपके पास लास्ट पॉइंट आ गया। मैं दोबारा से दिखाता हूँ, ये लास्ट पॉइंट में हमने क्या बनाया जी, methanol या कह लें methanal. और इस methanal को हमने प्रीपेयर कैसे किया था, हमने इसको प्रीपेयर किया था एथनल से, ठीक है। तो ये थोड़ा सा एक रिएक्शन, लंबा रिएक्शन हो गया, इसको थोड़ा समर सम अप करते हैं। समरी क्या है इसकी, समरी बड़ी इजी सी है। समरी ये कहती है कि भाई फर्स्ट स्टेप में आपने अल्कोहल से बनाया अल्कीन, सेकंड स्टेप में आपने अल्कीन की की ओजोनोलाइसिस, और ओजोनोलाइसिस के अगर स्टेप आपको मुश्किल लग रहे हो तो आप डायरेक्टली ओजोनोलाइसिस में फर्स्ट लिखो रिएक्टेंट, ओके, और फिर उसके साथ ओ थ्री डालो और ओ थ्री डाल के डायरेक्टली आप आ जाओ एल्डिहाइड पर, ठीक है, यानी कि आपने एल्डिहाइड बना लिया। ये सेकंड स्टेप था। यानी फर्स्ट स्टेप क्या हुआ, डिहाइड्रेशन ऑफ द, यानी वाटर निकालना in the presence of sulphuric acid. Second step था ओजोनोलाइसिस ऑफ अल्कीन, और ये सेकंड स्टेप। और थर्ड स्टेप जो है वो क्या है, थर्ड स्टेप में चूंकि आपने बना लिया एल्डिहाइड, तो उस एल्डिहाइड से आपने किया रिडक्शन। तो तीन स्टेप आपने दिमाग में रखने हैं। कौन कौन सा स्टेप हो गया, फर्स्ट स्टेप क्या हो गया, first step dehydration, number second step ozonolysis of alkene, the third step reduction of aldehyde. तो इस तरह से तैयार कर लेंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आ जाएगा। चलते हैं अपने नेक्स्ट कन्वर्जन की तरफ। नेक्स्ट कन्वर्जन क्या कहती है, नेक्स्ट कन्वर्जन कुछ यूं है कि वहां पर लिखा हुआ है C H three C H two O H, यानी कि आपके पास एक अल्कोहल है और इसे आपने चेंज करना है isopropyl alcohol, यानी कि एक ब्रांच वाले अल्कोहल के अंदर। तो ये देखो एक नई चीज़ समझ में आ रही है, ये सिंपल अल्कोहल है, इसको आप कह सकते हो सिंपल है, इसमें कोई इशू नहीं है। लेकिन जो लास्ट वाला अल्कोहल आपके पास आ रहा है, इस अल्कोहल में देखो इसमें भी तीन कार्बन है, वन टू और ये आपके पास थ्री, इसको सीधा करके लिख दिया मैंने, और दरमियान में क्या है OH। तो अल्कोहल का OH ब्रांच में आएगा, ठीक है। इसको आप सेकेंडरी अल्कोहल भी कह सकते हैं। अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था सेकेंडरी अल्कोहल बनाने का तरीका।
तो आप समझ लें कि आपने एक इसमें कुछ और भी ऐड कर लिया, और वो है कि आपको प्राइमरी अल्कोहल दिया गया है और उस प्राइमरी अल्कोहल से आपने सेकेंडरी अल्कोहल बनाना है। ये बात भी दुरुस्त है, और ये भी है कि एथेनॉल से आपने isopropyl alcohol बनाना है। ठीक है जी, चलते हैं इसको समझने के लिए। तो समझने के लिए फर्स्ट स्टेप वो है ऑक्सीडेशन। ओके सर, क्या मतलब वही ऑक्सीडेशन? देखो दोबारा से दिखा देते हैं आपको। ऑक्सीडेशन ऑफ अल्केन को अगर हम गौर से देखें तो उसमें क्या आ रहा है, उसमें कुछ स्टेप्स हैं। और फर्स्ट स्टेप क्या कहता है? फर्स्ट स्टेप ये कहता है कि आपने अगर अल्केन से चेंज करना है तो अल्कोहल में चेंज किया जा सकता है ऑक्सीडेशन से, और अल्कोहल को एल्डिहाइड में चेंज किया जा सकता है। तो अभी जो हम पढ़ रहे हैं उसमें क्या हो रहा है, उसमें भी तो यही तो हो रहा है कि आपके पास एक अल्कोहल है, उसकी आपने ऑक्सीडेशन की है और वो चेंज हो गया है एल्डिहाइड के अंदर। तो सेम टू सेम। अब एल्डिहाइड का रिएक्शन अभी मैंने बताया था आपका करवाना है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से, तो क्या बनेगा? अल्कोहल। और वो पुरानी वाली बात कि अगर आपके पास हुआ एसिटल्डिहाइड, जैसे कि अब ये है, ठीक है, तो बनेगा सेकेंडरी अल्कोहल। और अगर आपके पास होता यहाँ पर प्राइमरी अल्कोहल बनाना, तो फिर आप कहाँ से करते? Formaldehyde से। वो हमने लास्ट स्टेप में किया था या लास्ट कन्वर्जन में किया था। और अगर आपने मिसाल के तौर पर बनाना है टर्शरी, तो फिर आपको रखना पड़ेगा यहाँ पर एसीटोन, यानी एसीटोन की अगर आप क्या कर दोगे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से रिएक्शन, तो बनेगा टर्शरी अल्कोहल। एसिटल्डिहाइड से स्टार्ट करोगे तो बनेगा सेकेंडरी अल्कोहल। तो हमें सेकेंडरी अल्कोहल बनाना था, ये बन गया और ये हमारा प्रोडक्ट है। बाकी अगर आप थोड़ा सा इस रिएक्शन को देखना चाहो तो मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ। जैसे मिसाल के तौर पर इसको ज़रा क्लियर कर लेते हैं। आप सोचो कि आपके पास अल्काइल अपना मैग्नीशियम हैलाइड या के ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का आर पर चार्ज क्या होता है? पार्शियल नेगेटिव। और ये पार्शियल नेगेटिव जब अटैक करेगा पार्शियल पॉजिटिव कार्बन पर, तो फिर ये इसके साथ जुड़ जाएगा। तो देखो भाई, सी एच थ्री को जोड़ा सी एच के साथ, ठीक है, और ये सी एच के साथ पहले भी एक सी एच थ्री मौजूद है जो कि आपने ऊपर लिख दिया। लेकिन कार्बन की वैलेंसी जस्टिफाई करने के लिए एक बॉन्ड कम करना पड़ेगा, क्योंकि कार्बन एक बॉन्ड से जुड़ रहा है, तो ऑक्सीजन पर चार्ज क्या आएगा? नेगेटिव, ठीक है, ये नेगेटिव। और बाकी जो बच गया आपके पास एम जी बी आर, वो एम जी बी आर को आपने यहाँ लगा देना है, ठीक है, बकरी और उसकी दुम। और फिर वही जो आखिरी मैंने कहा हाइड्रोलिसिस करो, तो हाइड्रोलिसिस करने के बाद ओ को मिल जाएगा पानी का H और एम जी को मिल जाएगा ओ एच, ठीक है। तो ऑटोमेटिकली ये आपके पास तैयार हो गया सेकेंडरी अल्कोहल, ठीक है जी। तो सेकेंडरी अल्कोहल, और इसके बाद अगर हम नेक्स्ट रिएक्शन को देखें या कन्वर्जन को देखें तो क्या हमें हासिल होता है, देखें जी।
तो अब के बाद जो कन्वर्जन है वो है Formaldehyde into Ethyl Alcohol. तो Formaldehyde को Ethyl Alcohol में चेंज करना है, Ethyl Alcohol, अल्कोहल बनाना है। अल्कोहल को कैसे बना सकते हैं? देखो हमारे पास है Formaldehyde, ये रही Formaldehyde. अभी हमने रिएक्शन ऑलरेडी कर लिया था, ठीक है, वो पिछले स्टेप या पिछले चैप्टर का था एक्चुअली, ये चैप्टर वाइज चल रहा है। तो जैसे जैसे आप चैप्टर आगे की तरफ लेके जा रहे हो तो ये मैं साथ साथ की एक्सरसाइजेस हैं, मैंने ये क्वेश्चंस को यहाँ पर दिखाया है आपको। तो एक्सरसाइजेस भी सॉल्व सॉल्व यानी एक्सरसाइजेस भी साथ साथ सॉल्व हो रही हैं और साथ साथ आपको समझ भी आ रहा है कि आपने कैसे रिएक्शन को करना है। तो देखो इसमें क्या किया हमने, इसमें हमने ये किया कि वही ग्रिग्नार्ड ले लिया जिसमें एक आर है और दूसरी तरफ हमें ले लिया Formaldehyde. जब Formaldehyde लिया तो Formaldehyde और ग्रिग्नार्ड से क्या हासिल होता है, प्राइमरी अल्कोहल। अभी मैंने समझाया है। तो प्राइमरी अल्कोहल में वही एक सी एच थ्री जुड़ा, यानी कि जो ग्रिग्नार्ड का था वो जुड़ा किसके साथ, एल्डिहाइड के कार्बन के साथ, और एल्डिहाइड की यहाँ पर ओ एच में तब्दीली वही पुरानी वाली तब्दीली है, यानी कि ओ के साथ पहले एम जी बी आर आ जाएगा, हाइड्रोलिसिस करोगे ओ को मिल जाएगा एच, ठीक है, और बी आर को मिल जाएगा ओ एच। इस तरीके से आपके पास प्राइमरी अल्कोहल है। अच्छा, कोशिश करें, साथ साथ मैंने आपसे कहा है कि इसको हल करते रहें, लिखते रहें। लिख देने से होता ये है कि आपको साथ समझ में आता है और जो प्रॉब्लम आपको साथ साथ फेस हो रहे हो वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हो कि सर ये थोड़ा सा मजीद एक्सप्रेस कर दें। और ये सारे रिएक्शन जो हमारे पास एल्डिहाइड कीटोन के हैं, अगर आपका ये चैप्टर वीक है या अभी आपने पढ़ा नहीं है, क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि कुछ, अ, कॉलेजेस में अभी से ना पढ़ाया गया हो और आपका भी ये तैयार ना हो, तो फिर आप जो है वो थोड़ा सा कोशिश करो कि चैप्टर को तैयार कर लो। इसमें भी आप लिखो aldehyde class 12 UMAIR KHAN ACADEMY YouTube पर, तो आपको मेरा पूरा पूरा चैप्टर मिल जाएगा। एल्डिहाइड कीटोन को आप करो और वहाँ से आपको ये सारा प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी वाला जो अगर मामला आपको कंफ्यूज कर रहा है तो वो वहाँ पे ईजी हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं अपने नेक्स्ट कन्वर्जन की तरफ। जो नेक्स्ट हमारे पास कन्वर्जन है वो कुछ यूँ है कि हमने Acetone को तैयार, अ, से तैयार करना है Ethyl Alcohol को। अब हमारे पास एक कीटोन है, जैसे ये हमारे पास एक कीटोन है, इसकी आपने ऑक्सीडेशन करनी है और क्या बनेगा, कार्बोक्सिलिक एसिड। ठीक है, ये वाली बात हमने कहाँ पढ़ी थी, ये वाली बात भी हमने पढ़ी थी। देखो मैं दिखाता हूँ आपको। देखो जब हमने ऑक्सीडेशन की थी तो मैंने आपको ये सिखाया था कि ऑक्सीडेशन करते हुए अल्केन से अल्कोहल, अल्कोहल से एल्डिहाइड ही बन सकता है और कीटोन ही बन सकता है। अब मैंने आपको ये बात फिर बतानी है। देखो यहाँ याद कर लो, अगर तो प्राइमरी अल्कोहल का इस्तेमाल करोगे तो फिर आपके पास एल्डिहाइड ही बनेगा, और अगर आपने सेकेंडरी अल्कोहल का इस्तेमाल कर लिया तो फिर आपके पास क्या बनेगा, कीटोन बनेगा। ठीक है, तो ये आपने तरीके से थोड़ा चलना है। अब कीटोन आपने बना लिया या कीटोन आपके पास है, अब आप कीटोन से क्या करना चाहते हैं, उसकी ऑक्सीडेशन, तो क्या बन जाएगा, कार्बोक्सिलिक एसिड। अच्छा, यहाँ पे फिर एक बात समझाता हूं मैं आपको, और वो ये है कि सपोज कीजिए आपके पास अगर एल्डिहाइड हुआ, ठीक है ना, तो एल्डिहाइड से जो कार्बोक्सिलिक एसिड होगा ना वो आपको एक हासिल होगा। लेकिन अगर आपने कीटोन से ये रिएक्शन किया तो कीटोन से करने पर आपको कार्बोक्सिलिक एसिड दो हासिल होंगे, ठीक है। ये, ये हो सकता है कि सिमिलर भी हों और हो सकता है डिफरेंट भी हों। अगर कीटोन आपका अनसिमेट्रिकल होता है और कार्बन की तादाद कुछ ऐसे, ऐसे होती है तो फिर ये दो कार्बोक्सिलिक एसिड सेम भी मिल सकते हैं। लेकिन अगर कीटोन आपके पास सिमेट्रिकल हुआ तो फिर हमेशा ही दो अलग किस्म के कार्बोक्सिलिक एसिड आपको हासिल होंगे, ठीक है। ये भी दोनों रिएक्शन हमारी बुक में दिए हुए हैं, वहां पर आप देख सकते हैं। बहरहाल थोड़ा सा मैंने आपको यहाँ पर समझाया कि किस अंदाज में आपने सोचना है। चलते हैं वापस अपने कन्वर्जन की तरफ। तो देखो भाई, ये हमारे पास क्या कीटोन, अभी मैंने आपसे क्या कहा है, कीटोन अगर सिमेट्रिकल होगा, अगर सिमेट्रिकल होगा, यानी सिमेट्रिकल का मतलब ये है कि अगर दोनों तरफ सेम आर मौजूद होगा तो जो कार्बोक्सिलिक एसिड होंगे वो हमेशा आपको टू टाइप्स के मिलेंगे, अलग-अलग किस्म के मिलेंगे, ठीक है। तो आपने इसको अगर समझना है तो थोड़ा समझा देता हूं मैं आपको। देखो क्या होने वाला है, ये आपके पास एक कीटोन है, ठीक है, और ये कैसा हुआ, सिमेट्रिकल हो गया। जब भी आप इसकी ऑक्सीडेशन करोगे ना तो ये टूट जाएगा। आप सोचो कि यहां से टूट गया, यहां से टूटेगा या दूसरी साइड से टूटेगा, एक ही बात है। टूटने के बाद क्या हुआ है, हुआ ये है कि यहाँ पर दो कार्बन है, यहाँ पर एक कार्बन है, तो आप एक जगह लिख लो दो कार्बन और प्लस एक जगह लिख लो एक कार्बन, और दोनों को कार्बोक्सिलिक एसिड में चेंज कर दो, क्योंकि आपके पास बहुत सारे ऑक्सीजन मौजूद हैं, आप ऑक्सीडेशन नहीं कर रहे हो, तो आपने यहाँ पर भी ऑक्सीजन लगा देना है, ठीक है। और जो बच गया, ये क्या बच गया, एच, तो यहाँ पर कितने एच आ सकते हैं, यहाँ पर आ सकते हैं तीन एच, और यहाँ पे कितने एच आ सकते हैं, एक। तो ये जो आपके पास एसिड है कि दो कार्बन वाला है, दो कार्बन वाले को कहते हैं एथ या Ethane का ई हटाकर ओ आई सी एसिड, ये आपके पास बना एथेनॉइक एसिड। और इसमें आपके पास कितने कार्बन है, एक, तो एक कार्बन का Methane का ई हटाकर ओ आई सी एसिड लगा देंगे, ठीक है। इधर आपको क्विकली समझा रहा हूं और अगर आपको समझना है तो पूछ लेंगे। तो ये आपके पास क्या हुआ है, दो एसिड्स, ठीक है। कब, जब आपने कीटोन इस्तेमाल किया। भाई कौन सा कीटोन इस्तेमाल किया, सिमेट्रिकल। तो सिमेट्रिकल में हमेशा दो ही अलग-अलग किस्म के हासिल होंगे। हाँ, अनसिमेट्रिकल में सेम भी हो सकते हैं और डिफरेंट भी हो सकते हैं, ठीक है। हमारी बुक में जो एग्जांपल दी हुई है अनसिमेट्रिकल कीटोन की, जैसे अगर, अगर मैं आपको मिसाल साथ साथ दे दूँ, चलो असल में काफ़ी बड़ा काम हो जाता है। तो सी एच थ्री, ये आपके पास सी एच टू और ये भी आपके पास सी एच थ्री, ठीक है। अब क्या हुआ, ये अनसिमेट्रिकल हो गया। अनसिमेट्रिकल का क्या मतलब है, अनसिमेट्रिकल का मतलब है कि यहाँ कार्बोनाइल ग्रुप के इस तरफ एक कार्बन और इस तरफ दो कार्बन है। अच्छा, अब जब बॉन्ड को तोड़ोगे, बॉन्ड हमेशा वहां से टूटेगा जहां पे हाइड्रोजन की तादाद कम होगी, यानी इस साइड से, यानी आपने इस साइड से नहीं तोड़ना। अब तोड़ने पर क्या होगा, यहाँ पर कितने कार्बन है, दो, और बाकी कितने कार्बन बचे, दो। तो आपने दो दो कार्बन वाला एसिड तैयार करना है। दो दो कार्बन वाले एसिड का नाम होता है दो कार्बन है तो एथेनोइक एसिड यानी एथेनोइक एसिड या कह लो सिंपली Acetic acid, ठीक है। तो ये आपके पास तो एसिड हो गया, एक कार्बन, और यहाँ लगाओ C H three, acetic acid, ethanoic acid. और कितनी दफ़ा हासिल होगा? दो दफ़ा। तो देखो ये क्या था, ये थे आपके पास अनसिमेट्रिकल। तो अनसिमेट्रिकल के बारे में बताया और सिमेट्रिकल के बारे में बताया, ठीक है। समझ में आगे भी कुछ ना कुछ हमारी बुक में भी है। चलते हैं अपनी कन्वर्जन की तरफ, वो क्या कहती है। कन्वर्जन ये कहती है कि आपने फर्स्ट स्टेप के अंदर तो क्या कर लिया, कार्बोक्सिलिक एसिड तैयार कर लिए, और आपकी मर्जी है इसका इस्तेमाल करें या इसका इस्तेमाल करें, लेकिन फिलहाल जो हमने अल्कोहल तैयार करना है वो भी Ethyl Alcohol है, इसमें दो कार्बन होने चाहिए। तो दो कार्बन वाला एसिड लेंगे, उसकी रिडक्शन कर देंगे तो दो कार्बन वाला आपको क्या मिल जाएगा, अल्कोहल। क्योंकि सर ये कहाँ पढ़ा था, देखो भाई ये ऐसे पढ़ा था कि जब हमने रिडक्शन करनी थी तो रिडक्शन में देखो क्या हुआ है, कार्बोक्सिलिक एसिड से एल्डिहाइड तैयार होता है और एल्डिहाइड से अल्कोहल तैयार होता है। आपकी मर्जी है दो स्टेप में रिडक्शन करो या सिंगल स्टेप में रिडक्शन कर दो। तो देखो हमारी इस एग्जांपल में क्या किया है कि एसिड से रिडक्शन कर कर आपने अल्कोहल डायरेक्टली तैयार कर लिया है। तो आप दो स्टेप में करो, सिंगल स्टेप में करो, आपकी मर्जी है। और ये लिखना मत भूलना, lithium alumino hydride, that is the reagent which will provide more number of hydrogens. ठीक है जी, चलते हैं एक और कन्वर्जन की तरफ। ये कन्वर्जन भी इजी है, इतना मुश्किल ना ले, ठीक है। अगर इस चैप्टर को अगर आप थोड़ा चंक्स में कर लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। अगर आपको लगता है ये चैप्टर तो मैंने नहीं, एक्चुअली ये पूरा एक सिलसिला है जो चैप्टर नंबर सेवन से लेकर चैप्टर नंबर थर्टीन की ऑल conversions को यहाँ पर कवर करता है, और ये मतलब एक लॉन्ग वे में काम हो रहा है। तो अगर आप इसको थोड़ा थोड़ा करके समझ लें तो भी आप दो तीन दिन के अंदर एक अच्छा मतलब अपना समझ लें कि एक प्रोफाइल बना सकते हो अपने लिए, नोट्स बना सकते हो और हमेशा के लिए आपको याद रह जाएगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट कन्वर्जन की तरफ। नेक्स्ट कन्वर्जन क्या कहती है? नेक्स्ट कन्वर्जन है Acetone to tertiary butyl alcohol, यानी अब आपके पास एक कीटोन है और आपने इसे चेंज करना है अल्कोहल के अंदर, ठीक है। तो इसको करने का क्या तरीका होगा? इसको करने का तरीका बिल्कुल, अब देखो अब ना, अब जो हम कन्वर्जन करेंगे ना, अगर आपने ऑलरेडी जो पीछे वाली कन्वर्जन अच्छी तरीके से लिख ली है, थोड़ा बहुत याद कर लिया है, तो फिर क्या होगा, वो वही रिपीट होना शुरू हो जाएंगी और उसी में से कार्बन की तादाद घट बढ़कर वही सेंस दोबारा दोबारा आएगी। ठीक है, देखते हैं कि हमने कितना पुराना पढ़ना है और कितना नया पढ़ना है, और बड़ा इजी है ये, मुश्किल नहीं है अभी ये। देखो भाई, इसमें हमारे पास Acetone है, तो हमारा क्या करना है, अल्कोहल में चेंज करना है। तो Acetone मतलब उसका ग्रिग्नार्ड से रिएक्शन करवाओ तो क्या बनने लगेगा। देखो ये आपके पास वही आर की वैल्यू है, अगर आप चाहो तो आर की वैल्यू को घटा बढ़ा सकते हो, मतलब आप चाहो तो उसको मजीद आगे की तरफ ले जा सकते हो।
मैं ज़रा इसको जूम कर देता हूँ ताकि आप सीख सको। हाँ जी, तो देखो इसमें क्या किया है, आर की एक ही वैल्यू है यानी कि मिथाइल। अब ये मिथाइल वही पार्शियल नेगेटिव है, किस पर अटैक करेगी, पार्शियल पॉजिटिव कार्बन पर जुड़ जाएगी इसके साथ, हाँ भी जुड़ गई है, सी एच थ्री सी से जुड़ गई है। और ये जो सी हमारे पास था, इस सी के साथ दो सी एच थ्री ऑलरेडी लगे हुए हैं, ठीक है ना, तो ये सी एच थ्री और सी एच थ्री लग गए। बाकी पुरानी बात, ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज आएगा क्योंकि कार्बन की वैलेंसी जस्टिफाई करनी है। इस नेगेटिव ऑक्सीजन के साथ वही फिर बकरी और उसकी दुम, और फिर वही हाइड्रोलिसिस सेम टू सेम, और उसके बाद ओ को मिलेगा एच और बकरी को मिल जाएगा O H, and the reaction has been completed. ठीक है, ये था हमारे पास टर्शरी ब्यूटाइल अल्कोहल, ये नाम भी ठीक है। और ये जो नाम है two methyl, carbon number one, carbon number two, carbon number three, तीन कार्बन है, तो पहले आपने क्या देना है सब्स्टिट्यूएंट को नेम टू मिथाइल, और दो नंबर पे ही क्या दिया हुआ है ओ एच। ठीक है, तो अल्कोहलिक ग्रुप भी दो पर है, लेकिन कितने कार्बन की चेन है, तीन कार्बन की चेन है, तो प्रोपेन का ई हटाकर ओ एल लगाया तो ये बन गया टू मिथाइल टू प्रोपेनोल। सही है, तो ये आपको नाम देना आने चाहिए। अगर आईयूपैक नोमेनक्लेचर आपका वीक है तो यहाँ पर भी एक मुकम्मल मैंने एक ऐसा लेक्चर दिया हुआ है जिस लेक्चर में सारा जो हमारे चैप्टर जितने भी हैं उन सब में जो नोमेनक्लेचर है वो एक साथ पढ़ा दिया है। ठीक है, मतलब एक दफ़ा आप नोमेनक्लेचर को पढ़ोगे तो आपको सारे जितने भी हमारे शुरू से अल्केन, अल्कीन, अल्काइन, फिर उसके बाद क्या आता है जी बेंजीन यानी कि एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स, फिर उसके बाद क्या आता है आपके पास अल्काइल हैलाइड आ जाता है, अल्कोहल आ जाता है, फिनोल, ईथर, और फिर उसके बाद एल्डिहाइड, कीटोन और कार्बोक्सिलिक एसिड, ये सब का सब कवर हो जाएगा। ठीक है, तो बहरहाल उसको वन टाइम आप देख लें नोमेनक्लेचर बाय UMAIR KHAN या बाय UMAIR KHAN ACADEMY, तो ऑटोमेटिकली आपको वो नज़र आ जाएगा। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको आता होगा नोमेनक्लेचर, तो मुश्किल नहीं है, बट नोमेनक्लेचर भी आपको चाहिए कि आप सेट कर लो अपना, अगर नहीं आता तो। ठीक है जी, अब चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है प्रोपेनॉल इनटू वन प्रोपेनॉल। दोबारा देखो, प्रोपेनल ए एल यानी एल्डिहाइड है, ए एल एल्डिहाइड है। दोबारा से बात करते हैं, मतलब एल्डिहाइड याद करना। और ये आपके पास क्या है, ओ एल अल्कोहल, गलत ना कर देना कभी को सर ये तो सेम टू सेम है, नहीं। तो इसमें देखो सेम क्या है, सेम तो ये है कि प्रॉप का मतलब तीन कार्बन और प्रॉप का मतलब तीन कार्बन, कार्बन सेम है बट फंक्शनल ग्रुप हमने चेंज करना है। तो फंक्शनल ग्रुप को चेंज करने का क्या तरीका होगा, सिंपल सी बात है, ये आपके पास है एल्डिहाइड और इसकी आपने कर दी रिडक्शन, और रिडक्शन करने के बाद ये है आपके पास अल्कोहल और कार्बन की तादाद वही की वही रहेगी। क्योंकि सर ये कौन सा रिएक्शन है, सेम टू सेम वही रिएक्शन है। देखो मैंने क्या रिएक्शन समझाया आपको, मैंने सिखाया था कि अगर हम चेंज करना चाहें।
क्या चेंज कर रहे हो यहाँ पर? एल्डिहाइड को अल्कोहल के अंदर। कैसे कर रहे हो? अभी मैंने पढ़ा था लिथियम बोरोहाइड्राइड, वो भी लिख सकते हो, और पैलेडियम, प्लेटिनम, निकल की मौजूदगी में भी रिडक्शन कर सकते हो, ठीक है। तो आपके पास जो रिडक्शन है ना वो करनी है। तो अभी देखो हमने लास्ट टाइम क्या पढ़ा, रिडक्शन करो। तो रिडक्शन की, रिडक्शन में क्या कर सकते हैं? रिडक्शन में सिंपली सी एल्डिहाइड को अल्कोहल में चेंज कर सकते हैं। और ये कन्वर्जन इसलिए इतनी सादा है कि इसमें कार्बन की तादाद सेम है, तो सेम कार्बन वाला एल्डिहाइड ही सेम कार्बन वाले अल्कोहल में चेंज होगा। अब नेक्स्ट कन्वर्जन, नेक्स्ट कन्वर्जन क्या कहती है? नेक्स्ट कन्वर्जन कहती है कि प्रोपेनोन ओ एन ई, यानी कि आपके पास अब है एक कीटोन, ठीक है, ओ एन ई निशानी है कीटोन की, और ओ एल का मतलब है अल्कोहल, ठीक है, जैसे अभी हम समझ रहे हैं बार बार। तो आपने कीटोन को अल्कोहल में कैसे चेंज करना है, इसमें सिंपल सी बात है, ये है जी कीटोन, इसकी की हमने रिडक्शन और ये बन गया अल्कोहल में चेंज हो गया। क्योंकि सर ये भी इतना आसान सा था, हाँ जी ये इतना आसान सा ही है, सिंपल वही ऊपर वाली बात की है। एल्डिहाइड को आपने चेंज किया है किसके अंदर? अल्कोहल में, या आपने कीटोन को चेंज किया एल्डिहाइड में। भाई कैसे? सेम रिएक्शन कर कर, यानी यहाँ पे भी रिडक्शन और यहाँ पर भी रिडक्शन। तो ये मैंने कहाँ लिखा है, ये भी मैंने लिखा हुआ है पीछे, यानी रिडक्शन करते हुए आप उलट चलते हो, कार्बोक्सिलिक एसिड्स की रिडक्शन कर कर आप मिलेगा आपको एल्डिहाइड या कीटोन, और उसकी रिडक्शन करोगे तो क्या बनेगा अल्कोहल, और अल्कोहल की रिडक्शन करोगे तो क्या बनेगा अल्केन, यानी उल्टा चलाया। और ऑक्सीडेशन में सीधा चलाएंगे, उसको सीधा कहोगे तो ये उल्टा हो जाएगा रिडक्शन, मतलब एक जैसी बातें। अच्छा, इसमें जो आपने याद करना है वो कुछ क्या है, वो आप ऐसे समझो कि ये आपके पास जो है ना, इसका नाम है Acetone, इसकी रिडक्शन करके जो आपको अल्कोहल हासिल हुआ है इसका नाम है सेकेंडरी अल्कोहल, ठीक है। और इससे पहले जो आपने एल्डिहाइड की रिडक्शन की थी तो उससे आपको हासिल हुआ था प्राइमरी अल्कोहल। तो क्या याद किया कि प्राइमरी अल्कोहल ही बना सकते हो, सेकेंडरी अल्कोहल ही बना सकते हो। इससे पहले भी हमने प्राइमरी और सेकेंडरी अल्कोहल को ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से बनाया था, अब हम किसे बना रहे हैं, डायरेक्ट रिडक्शन करके बना रहे हैं। तो ये इसमें नई चीज थी, ठीक है। चलते हैं अपने नेक्स्ट कन्वर्जन की तरफ। नेक्स्ट कन्वर्जन कहती है methanal, यानी एल्डिहाइड है और उसको आपने एल्डिहाइड में चेंज करना है, but difference is the carbon is one and here is carbon are two, तो कार्बन की तादाद बढ़ानी है, वही सेम प्रोसीजर होगा। अब हम बार बार काफी डीप नहीं जाएंगे। ये हमारे पास मिथाइल है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का एक कार्बन, और ये आपके पास एल्डिहाइड है। तो मैंने समझाया हुआ है कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट जब भी रिएक्ट करता है किसके साथ, एल्डिहाइड के साथ, तो वो बनाता है अल्कोहल, प्राइमरी अल्कोहल बनेगा यहाँ पर, और उस प्राइमरी अल्कोहल की ऑक्सीडेशन कर दोगे तो क्या बन जाएगा, एल्डिहाइड, यानी अल्कोहल से एल्डिहाइड। अगर दो कार्बन वाला अल्कोहल है तो दो कार्बन वाला एल्डिहाइड बनेगा। कैसे? ऑक्सीडेशन कर कर, क्योंकि अभी वही बात दोबारा दोबारा कह रहा हूं कि अल्केन की ऑक्सीडेशन से अल्कोहल।
अल्कोहल की ऑक्सीडेशन से एल्डिहाइड, एल्डिहाइड की ऑक्सीडेशन से कार्बोक्सिलिक एसिड। मतलब अगर आप इस रिएक्शन को आगे की तरफ लेकर चलो, जैसे मिसाल के तौर पर रिडक्शन ऑक्सीडेशन कर रहे हो और अल्केन से अल्कोहल, अल्केन तो नहीं है यहाँ पर, लेकिन अल्कोहल से एल्डिहाइड, हमने अल्कोहल से एल्डिहाइड, और अगर इसको मजीद ऑक्सीडाइज कर दोगे तो कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाएगा। ठीक है, दो कार्बन है तो दो कार्बन वाला ही कार्बोक्सिलिक एसिड बनेगा। फिलहाल वो हम आगे जाके सीखेंगे, अभी हमारा ये पर्पज़ यहाँ पर नहीं है तो हम इसको इजीली कर पाए। ठीक है जी, चलते हैं अपने नेक्स्ट कन्वर्जन की तरफ। नेक्स्ट कन्वर्जन क्या कहती है? नेक्स्ट कन्वर्जन कुछ यूं है कि वो कहता है कि भाई आपके पास है अब Ethene और आपने चेंज करना है एल्डिहाइड के अंदर, यानी आपने एक अल्कीन को चेंज करना है एल्डिहाइड के अंदर। तो वही पुरानी वाली बात, ऑक्सीडेशन करो, ऑक्सीडेशन कर कर आपके पास क्या आ जाएगा, एल्डिहाइड आ जाएगा। क्योंकि सर ये ऐसा कुछ किया था हमने, हाँ ऐसा देखो हमने ना एक एक्शन किया है ओजोनोलाइसिस, उसके अंदर भी हमने क्या पैदा किया था, एल्डिहाइड। ठीक है, तो ओजोनोलाइसिस को तो अगर गौर से देखो कहाँ किया था ओजोनोलाइसिस, इसमें कहाँ से चले थे, इसमें हम चले थे Ethene से, और कहाँ पहुंचे थे, Formaldehyde पर। ठीक है, Ethene से Formaldehyde पर, ओजोनोलाइसिस से, याद कर लो। अब क्या कर रहे हैं, अब भी Ethene से चलें अगर तो हम ओजोनोलाइसिस कर कर एल्डिहाइड तैयार कर सकते हैं, बट ये थोड़ा सा एक डिफरेंट प्रोसीजर है। इसमें देखो हम ओजोनोलाइसिस नहीं कर रहे, इसे हम कहते हैं ये हम ये भी एक ऑक्सीडेटिव रिएक्शन है, ऑक्सीडेशन का रिएक्शन है। इसके अंदर ये आपने एक डालने आ, मतलब कंडीशंस, कंडीशन पे ज़्यादा फोकस नहीं कर रहा हूँ क्योंकि हम ये कंसीडर कर रहे हैं कि आपको ये रिएक्शन ऑलरेडी आपने कहीं ना कहीं पढ़े हुए हैं, तो याद नहीं है तो याद कर रहे हैं, बट ये है कि हमें समझ में आती है और यहाँ पे कोई इतना लॉजिक भी नहीं है कि आपको समझाया जाए कि, कि क्या कर रहा है, लेकिन फिलहाल आप ये समझ लो कि ऑक्सीडेशन हो रही है। इसके नतीजे में आपको डायरेक्ट क्या मिल रहा है, एल्डिहाइड मिल रहा है। Ethene से क्या मिल रहा है, एल्डिहाइड मिल रहा है। लेकिन अगर आप थोड़ा समझना चाहो तो मैं इस पर मज़ीद एडिशन कर देता हूँ कि आप इसको एक और तरीके से करो जो हमारी बुक में दिया हुआ है ज़्यादातर। देखो हमारी बुक में क्या दिया है, अगर हम क्या करें C H two double bond C H two का रिएक्शन करवा दें वाटर से, ठीक है, तो देने पर क्या बनेगा, C एक तरफ आ जाएगा, एक सी एच थ्री को मिल जाएगा H, तो ये बन जाएगा सी एच थ्री, और दूसरी तरफ मिल जाएगा सी एच टू को ओ एच, तो ये बन जाएगा C H two O H. ये क्या बन गया जी, अल्कोहल। अब अल्कोहल की क्या कर दो, ऑक्सीडेशन, तो अल्कोहल की ऑक्सीडेशन से क्या बनता है, एल्डिहाइड। दो कार्बन वाला अल्कोहल होगा तो दो कार्बन वाला एल्डिहाइड बनेगा। तो it is an another method which is very close to your understanding. ठीक है, चलते हैं अपने नेक्स्ट कन्वर्जन की तरफ। नेक्स्ट कन्वर्जन क्या कहती है, नेक्स्ट कन्वर्जन कहती है जी Ethanol है आपके पास, यानी कि एल्डिहाइड है, और आपने चेंज करना है उसको Acetone या कीटोन के अंदर। तो देखो इसमें बड़ा आसान सा है, ये आपके पास वही एक कार्बन वाला क्या होगा, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, वो जुड़ जाएगा किसके साथ, एसिटल्डिहाइड के साथ। ये याद रखा करो, हमेशा लिखने की आदत डालो कि आप किस चीज़ से रिएक्शन करवा रहे हो। तो बन गया एसिटल्डिहाइड। और एसिटल्डिहाइड के साथ आपने जो बनाया, चूंकि आप एसिटल्डिहाइड से कर रहे हो तो आपके पास जो अल्कोहल बनेगा वो कौन सा होगा, सेकेंडरी। ये पहले डिस्कस हो चुका है। तो सेकेंडरी अल्कोहल जो बन गया, आप सेकेंडरी अल्कोहल की ऑक्सीडेशन कर देनी है और उससे बन जाएगा एसीटोन। यही मैंने आपको बताया था कि अगर प्राइमरी अल्कोहल होगा और उसकी ऑक्सीडेशन करोगे तो उससे क्या बनेगा, प्राइमरी अल्कोहल से एल्डिहाइड, ठीक है। और अगर सेकेंडरी अल्कोहल होगा तो बनेगा एसीटोन या कीटोन कह लो आप, ठीक है। फिलहाल ये बनाने का तरीका देख लो। अगर यहाँ पर कार्बन की तादाद वन टू थ्री है तो यहाँ भी वन टू थ्री है, तो कार्बन की तादाद सेम है। लो भाई, अब क्या किया हमने, फर्स्टली हमने फर्स्टली एक ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से एक सेकेंडरी अल्कोहल तैयार किया और सेकेंडरी अल्कोहल की रिडक्शन अपना ऑक्सीडेशन कर कर हमने बना लिया कीटोन या एसीटोन, ठीक है। तीन कार्बन है तो प्रॉप बोल सकते हैं यहाँ पर, और कीटोन की निशानी होती है ओ एन ई, तो प्रोपेन का ई हटाकर ओ एन ई लगाया जा सकता है। नेक्स्ट हमारे पास जो कन्वर्जन है वो है ethanal to propanal. Ethanal to propanol. अब एथेनल यानी एल्डिहाइड और प्रोपेनल का मतलब अल्कोहल। अब ये कैसे करना है, ये अब आपको खुद ब खुद समझ में आने लग जाएगी बातें, क्योंकि सर ये तो बड़ा आसान है हमारे लिए। वो कैसे, वही एक कार्बन लिया ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से, रिएक्शन करवाया एसिटल्डिहाइड से, बनाया क्या, सेकेंडरी अल्कोहल। सेकेंडरी अल्कोहल का बना ये आखिर में बनेगा, ठीक है। ग्रिग्नार्ड देखो वही वाली बात है, इसके अंदर सी एच थ्री जुड़ जाएगा कार्बन से, ऑक्सीजन पर शिफ्ट होगा एक बॉन्ड, ऑक्सीजन पर चार्ज आएगा नेगेटिव, जो बाकी हिस्सा एम जी बी आर वो यहाँ के लग जाएगा। एम जी बी आर को मिलेगा हाइड्रोलिसिस के बाद ओ एच, और बाकी हिस्सा जो ओ रखता है ओ को मिलेगा एच। ये हाइड्रोलिसिस हो गई। ये तो बन गया आपके पास क्या, सेकेंडरी अल्कोहल। और ये सेकेंडरी अल्कोहल ही हमने बनाना सीखना था। टू का मतलब यही होता है, टू भी आता है समटाइम, ठीक है ना, और टू नॉट भी आ रहा होता है, यानी सेकेंडरी अल्कोहल। तो ये आपने याद कर लेना है। अच्छा जी, अब इसमें क्या फोकस किया, बात फोकस वाली बात वही है कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का रिएक्शन करवाना है हमने एसिडल्डिहाइड के साथ, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का रिएक्शन करवाना है एसिडल्डिहाइड के साथ, और वो बनाएगा सेकेंडरी अल्कोहल। और सेकेंडरी अल्कोहल इसने पूछा था। अब आपको सर सेकेंडरी अल्कोहल तो याद था हमें, लेकिन ये तो उन्होंने पूछ लिया टू प्रोपेनॉल। तो भाई इसका तरीकाकार ये है कि आपको चाहिए कि पहले आप लिखा करो एथेनॉल क्या है, ये जी आपके पास एथेनॉल, ठीक है, एल्डिहाइड दो कार्बन वाला, ओके समझ में आ गई सर। बनाना क्या है इससे, टू प्रोपेनॉल बनाओ। प्रॉप का मतलब तीन कार्बन, ठीक है, और टू का मतलब दूसरे पर क्या लगा हुआ है, ओल, यानी कि अल्कोहल। तो आपको अगर कंफ्यूजन हो रही हो तो सबसे पहले आपने क्या करना है, जो अगर लिख कर दे बुक वाला आपको फॉर्मूला ना लिख कर दे, वो आपको ऐसे लिख कर दे दे जैसे अब ये लिखा है वर्ड्स वर्डिंग के अंदर, तो आप खुद कन्वर्ट कर लो उसको पहले जो आपने बनाना है स्ट्रक्चर में, और स्ट्रक्चर को एनालाइज कर लो, और एनालाइज करने के बाद फिर क्या करोगे, फिर आप रिएक्शन को स्टार्ट करो, फिर आपको समझ में आ जाएगी बात। चलते हैं नेक्स्ट कन्वर्जन की तरफ। नेक्स्ट कन्वर्जन कहती है जी methanol है आपके पास, एक कार्बन वाला अल्कोहल है और उसको दो कार्बन वाले एल्डिहाइड में चेंज करना है। तो बेसिकली वही बात आ रही है, अल्कोहल को एल्डिहाइड में चेंज करने का तरीकाकार क्या होता है, ऑक्सीडेशन। लेकिन इशू ये है कि अब के बाद आसान नहीं है, क्योंकि methanol को Ethanol यानी कार्बन की तादाद बढ़ानी है, तो दो प्रोसेस साथ करने पड़ेंगे, एक कार्बन की तादाद बढ़ानी पड़ेगी और दूसरा आपके पास क्या है, फंक्शनल ग्रुप भी चेंज करना पड़ेगा। तो देखो भाई बड़ा आसान सा, मुश्किल नहीं है। Methanol की ऑक्सीडेशन करने से क्या होता है, एल्डिहाइड तैयार होता है, मतलब अल्कोहल से एल्डिहाइड, बारह बारह बात कर रहा हूँ। अल्केन की ऑक्सीडेशन से अल्कोहल, अल्कोहल की ऑक्सीडेशन से एल्डिहाइड, एल्डिहाइड से मजीद क्या बनता है, कार्बोक्सिलिक एसिड। एनी हाउ हमने सिर्फ ले लिया methanol. अभी बताया है कि methanol, methanol भी बोलते हैं इसको, Formaldehyde भी। तो Formaldehyde से जब भी आप रिएक्शन करोगे गिटिग का, तो आपके पास हासिल होगा प्राइमरी अल्कोहल, और प्राइमरी अल्कोहल जो मिल गया जिसके अंदर आपके पास दो कार्बन हो चुके, अब बस दो कार्बन वाले अल्कोहल की ऑक्सीडेशन करो तो दो कार्बन वाला एल्डिहाइड तैयार हो जाएगा। तो देखा कोई मुश्किल बात ही नहीं थी, ठीक है। बस थोड़ा सा इसको दो से तीन चार दो प्रैक्टिस करनी है, ऑटोमेटिकली क्वेश्चन हल होने लगेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन या कन्वर्जन बड़ी ईजी सी है। उसमें क्या है, आपके पास एक है Ethyne और ये है Ethanal, यानी अब आपके पास ट्रिपल बॉन्ड है और इस ट्रिपल बॉन्ड को कन्वर्ट करना है आपने एल्डिहाइड के अंदर। तो इसका तरीकाकार बड़ा आसान सा है। ये तरीकाकार दो तीन तरीकों से रिएक्शन हो सकता है। हम थोड़ा इजी सा जो हमारी बुक में दिया है वो सिंगल स्टेप या टू स्टेप कह लो में कर लेंगे। तो सबसे पहले आपने लेना है एथन, ये एसेटलीन भी बोलते हैं इसको और इथाइलिन अपना Ethyne भी बोलते हैं, ठीक है। तो एसेटलीन लेना है आपने, इस एसेटलीन का रिएक्शन करवाना है इससे। भाई ये क्या है, देखो अब याद कर लो, अगर तो आपके पास क्या हो, सल्फ्यूरिक एसिड अकेला हो, तो इसका मतलब ये होगा कि ये डिहाइड्रेशन होगी, यानी पानी निकल जाएगा। जैसे पहले रिएक्शन में किया था मैंने, जब 75% सल्फ्यूरिक एसिड लिया था तो अल्कोहल की डिहाइड्रेशन भी हमने की थी। लेकिन अगर H G S O four भी साथ लगा हुआ हो तो इसका मतलब ये होगा कि अब हाइड्रेशन होगी, पानी ऐड होगा। तो पानी ऐड करते हैं। देखो पानी ऐड करने का तरीका ये है, इसको तरह हम यहाँ पर समझ लेते हैं। देखो ये आपके पास carbon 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 triple bond है, एच एच लगा लो साथ, और रिएक्शन किससे करना है, एच और ओ एच यानी वाटर के साथ। तो आपने क्या करना है, एक बॉन्ड ख़त्म कर देना है और उस एक बॉन्ड ख़त्म करके एक तरफ एच लगा देना है और एक तरफ ओ एच, यानी कि पानी का एच और ओ एच आपने यहाँ लगा दिया। ये जो हमारे पास कंपाउंड है ना, इसे हम बोलते हैं इनोल। इन का मतलब डबल बॉन्ड है और ओल का मतलब इसमें अल्कोहल भी है, और इसमें चूंकि दो कार्बन है तो वर्ड आपने लगा देना एथ, तो एथिनोल इसका नाम है। लेकिन ये अनस्टेबल होता है, ठीक है ना। तो अनस्टेबल होने की वजह से क्या होगा, से ये होगा इसमें कुछ रीअरेंजमेंट होगी। रीअरेंजमेंट कैसे होगी, देखो मैं दोबारा लिख के दिखाता हूँ। ये साथ मिला के लिख लेते हैं, C H two single double bond और सी एच और ये ओ एच। तरीका ये है कि ये वाला बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा जिसकी वजह से एच आज़ाद हो जाएगा, लेकिन कार्बन की वैलेंसी तो चार होने ज़्यादा हो जाएगी, तो इसको क्या करना पड़ेगा, ये वाला बॉन्ड यहाँ शिफ्ट करना पड़ेगा। अब क्या होगा, अब नेक्स्ट स्टेप ये आया, सी एच टू कार्बन पर एक इजाफी बॉन्ड है या कह लो इलेक्ट्रॉन है, चार्ज नेगेटिव, और यहाँ पर डबल बॉन्ड ओ हो गया है, और वो जो एच है ना वो अभी आज़ाद फिर रहा है पॉजिटिव, ये दोनों मिलाकर लिख दो, यानी कि ये बन जाएगा सी एच थ्री और सी डबल बॉन्ड ओ और एच। क्या बना ये आपके पास, एक्चुअली स्टार्टिंग ली थी आपने अल्काइन से और एंडिंग आपने किस पर की है, एल्डिहाइड पर। ठीक है, तो ये है एल्डिहाइड बनाने का तरीका। अब आप यहाँ पर देखो इसने क्या किया, दरमियान वाला हिस्सा बनाया जिसका मैंने इनोल नाम दिया था, एथेनॉल भी नाम दिया था, इसका एक नाम और भी है, that is called vinyl alcohol. जब भी C H two double bond C H single bond आ जाए, जैसे कि यहाँ आया हुआ है, तो इसको कहते हैं विनाइल। ठीक है, और ओ एच का मतलब अल्कोहल, तो विनाइल अल्कोहल ऐसे नाम बना। अच्छा, अब लास्ट में क्या हुआ, विनाइल अल्कोहल अनस्टेबल है, स्टेबलाइज होगा तो आपके पास एक एथानल नाम देगा। ठीक है, तो ये आपके पास एल्डिहाइड बनाने का एक सिंपल सा तरीका था। ठीक है, ये मैंने आपको यहाँ पर भी सिखाया। तो ये भी आपके पास क्या है, इसका नाम एसिड एल्डिहाइड भी है, एथेनॉल भी है। नाम आपको आने चाहिए, मैंने कहा है कि कन्वर्जन, नोमेनक्लेचर आपका स्ट्रांग होना चाहिए। ठीक है, चलते हैं अपने नेक्स्ट एक कन्वर्जन की तरफ। तो कन्वर्जन क्या कहती है, नेक्स्ट कन्वर्जन है वो ये है जी कि एथेनॉल यानी एल्डिहाइड है और उसको अल्कोहल में चेंज करना है। ओहो, इतनी आसान सी, क्या करना है, रिडक्शन, एल्डिहाइड की रिडक्शन की तो मिला अल्कोहल। ठीक है जी, एल्डिहाइड से अल्कोहल। अगर दो कार्बन वाला एल्डिहाइड है यानी कि एसिड एल्डिहाइड, तो दो कार्बन वाला ही अल्कोहल बनेगा यानी कि एथेनॉल। ओ वेरी इजी। अब आपको सारे के सारे रिएक्शन कोई इतना मुश्किल लगेंगे नहीं अगर आपने अच्छी तरह समझ लिए हैं तो। अगर नहीं समझे हैं तो कोशिश करें इसको अगेन अगेन कर लें, समझने की कोशिश करें। और जो मैंने आपको कहा है कि हमारे बेसिक लेक्चर्स हैं पूरे अलग-अलग चैप्टर्स के, उनको फॉलो करें ताकि वो आपको आसान लगे। ठीक है, नेक्स्ट है हमारे पास एथेनॉल टू ब्यूटेनॉन, यानी आपके पास अल्कोहल है और ये आपके पास क्या है, कीटोन है। तो कीटोन को कैसे चेंज करते हैं, वही पुराना तस्करा। पहले नंबर पर आप अल्कोहल की ऑक्सीडेशन करोगे तो एल्डिहाइड, देखें अब आपको इजी समझ में आ रहा है कि भाई हाँ ऑक्सीडेशन करने से क्या होता है, रिडक्शन करने से क्या होता है। जिसको अभी पता नहीं चल रहा तो उसके लिए मैं दोबारा से एक बात समझा देता हूँ। देखो मैंने यहाँ पर लिखा था ऑक्सीडेशन, तो अल्केन की ऑक्सीडेशन से अल्कोहल, अल्कोहल की ऑक्सीडेशन से एल्डिहाइड और एल्डिहाइड की ऑक्सीडेशन से कार्बोक्सिलिक एसिड। दरमियान में कीटोन भी आता है, इसके बारे में मैंने समझाया था आपको। और रिडक्शन करने से उलट चलेगा, तो ये वाली बात मैं कई दफ़ा कह चुका हूँ, दोबारा से बात वही आ रही है। तो अल्कोहल की ऑक्सीडेशन की तो क्या बना, एल्डिहाइड। और ये देखो अगर एल्डिहाइड कौन सा हो, दो कार्बन वाला, यानी एसिड एल्डिहाइड हो, तो एसिड एल्डिहाइड का जब ग्रिग्नार्ड से रिएक्शन होता है तो क्या कौन सा अल्कोहल बनता है, वो बनता है सेकेंडरी। अच्छा, ये वाली बात तो समझ में आती है। यहाँ पे एक नई चीज़ भी है कि इस दफ़ा जो हमने ग्रिग्नार्ड एजेंट लिया है उसमें दो कार्बन रखे हैं। क्यों? क्योंकि एक कार्बन तो हमारे पास पहले ही था, अब हमने क्या करना है, हमने तो ब्यूट, ब्यूट के अंदर चार कार्बन चाहिए हमें। तो देखो एक कार्बन ये है, दूसरा कार्बन आपके पास ये है और तीसरा कार्बन और चौथा कार्बन आपके पास यहाँ मौजूद है, ठीक है। तो ये आपके पास जो तीसरा और चौथा कार्बन है वो आपको यहाँ नजर आ रहा है, ठीक है। तो ये कुल चार कार्बन आपने ऐड किए हैं, तो दो कार्बन यहाँ से कह लो और दो कार्बन आप यहाँ से कह लो, दोनों दोनों कार्बन को मिलाओ और मिलाने के बाद आपको मिलेगा एक नया कंपाउंड जो कि वही है जिसको मैं कहता हूँ सेकेंडरी अल्कोहल। तो सेकेंडरी अल्कोहल कैसे काम करता है, कैसे करता है भाई देखो, तो सेकेंडरी अल्कोहल में अगर मैं थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर दूं, अगर आप परेशान हो गए दोबारा से देख लो इस चीज़ को, ठीक है। कार्बन की गिनती हमने पहले कर ली है, सेकेंडरी अल्कोहल हमने बनाना है, मकसद हमारा वो है। लेकिन इसमें क्या हुआ, ये आपके पास वही आर है, इस आर ने अटैक करना है किस पर, कार्बन पर, जो पार्शली नेगेटिवली, जो पॉजिटिव चार्ज होता है, और ये जो आपके पास आर होता है ये पार्शियल नेगेटिव होता है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का, और ऑक्सीजन पर शिफ्टिंग होगी, ऑक्सीजन पर चार्ज क्या आ जाएगा, नेगेटिव। बाकी सब कुछ मिला के लिखो, C H three C H two C H three C H two, फिर क्या आया जी सी एच, ये सी एच, और फिर उसके बाद जुड़ा हुआ है सी एच थ्री, ये सी एच थ्री भी, और ऑक्सीजन को मिलेगा हाइड्रोलाइसिस के बाद एच, और बकरी को मिलेगा यानी मैग्नीशियम को मिलेगा ओ एच। ये बन गया टू Butanol. अब Butanol, लेकिन हमें तो उसने कहा था Butanol तैयार नहीं करना, आप तैयार करना है Butanol, यानी Butanol की बजाय ब्यूटेनोन, कीटोन तैयार करना है। तो कीटोन तैयार करने के लिए क्या होगा, देखो भाई ये बात है, ये है जी आपके पास सेकेंडरी अल्कोहल, ठीक है, ये है अल्कोहल, ठीक है। सेकेंडरी अल्कोहल की जब भी ऑक्सीडेशन करोगे तो क्या बनेगा, एस, अ, कीटोन। अब कीटोन कितने कार्बन वाला होगा, वो उतने ही कार्बन रखेगा जितने कार्बन आपको यहाँ मिल रहे हैं। तो ये अगर आपके पास कार्बन की तादाद चार है तो आपके पास चार कार्बन वाला ही होगा कीटोन, ठीक है। कीटोन बोलेंगे, चार कार्बन है तो ब्यूटेन, ब्यूटेन का ई हटाकर ओ एन ई, यह बन गया ब्यूटेनोन, ठीक है। कोई मुश्किल बात नहीं है, ओ एन ई, ठीक है, नजर आ रहा है आपको, नजर आ रहा है, ठीक है जी, ब्यूटेनोन। अच्छा, अब चलते हैं नेक्स्ट कन्वर्जन की तरफ। नेक्स्ट कन्वर्जन क्या कहती है? नेक्स्ट कन्वर्जन ये कहती है कि Ethanol अल्कोहल है दो कार्बन वाला, एथेनॉइक एसिड, ओ भाई एसिड तो पहले भी तैयार किया था हमने, देखो एसिड तैयार करना है लेकिन कार्बन की तादाद सेम रहे तो ये तो बहुत आसान काम हो गया। कैसे? Ethanol की ऑक्सीडेशन की, दो कार्बन वाला अल्कोहल है तो दो कार्बन वाला ही एल्डिहाइड बनेगा, यानी Ethanol से Ethanal, इसका नाम मैं लिख देता हूँ E T H A, E हटाकर ए एल, Ethanal, ठीक है। इसको हम एसिड एल्डिहाइड भी बोलते हैं। अब Ethanal की ऑक्सीडेशन कर दो तो फिर क्या बनेगा, एसिड। ये देखो भाई, ये आपके पास एल्डिहाइड है, एल्डिहाइड की ऑक्सीडेशन से कार्बोक्सिलिक एसिड, अगर दो कार्बन वाला एल्डिहाइड है तो दो कार्बन वाला ही एसिड बनेगा। ये कहाँ लिखा है, ये फिर दोबारा से बात करते हैं। देखो भाई हम क्या कर रहे हैं, ऑक्सीडेशन, और इसमें क्या कर रहे हैं, एल्डिहाइड, एल्डिहाइड से क्या बना रहे हैं, कार्बोक्सिलिक एसिड। कैसे? ऑक्सीडेशन करके।
वापस चलो जी, वापस चलते हैं और नेक्स्ट स्टेप की तरफ। आपने देखा कि जो मैंने आपको ये बताया है ना ऑक्सीडेशन और रिडक्शन, ये कमाल की बात है। इन दोनों से कितने सारे क्वेश्चन ऑलरेडी हल हो रहे हैं, ठीक है ना। कार्बन की तादाद में थोड़ा फर्क आ, देखें करना हो तो आपको थोड़ा सा काम करना पड़ता है, अदरवाइज अगर कार्बन की तादाद सेम है तो बहुत ईजीली कन्वर्जन होती रहती है। नेक्स्ट कन्वर्जन को देखो, नेक्स्ट कन्वर्जन है acetic acid to acetamide. ये एक छोटी सी कन्वर्जन है, अमाइड यानी कि आपने जो है ना नाइट्रोजन को ऐड करना है। तो ये देखो Acetic acid या एथेनॉइक एसिड ये आपके पास है, आपने क्या करना है, इन दोनों को मिलाना है। समझ लो ये जो H है ना ये दे दो अमोनिया को, तो बन जाएगा एन एच फोर, ओके, ठीक है ना। अब एन एच फोर जो आपके पास इसे कहते हैं अमोनियम कार्बामेट, इसको आप क्या करोगे, इसको आप हीट करोगे, जिसे हीट लिखा हुआ है। हीट करने पर क्या होगा, वाटर निकल जाएगा। दो H यहाँ से निकाल दो और ए को यहाँ से निकाल दो, तो क्या बना, जे वाला C H three C O N H two. या फिर अगर आपने इसको ऐसे करके लिखा हुआ है C H three C double bond O N H two, तो ये भी याद कर लो एसिटामाइड है, ठीक है। और साथ वाटर तो रिलीज हुआ ना पानी गर्म करने पर। ये जी सिंपल सी कन्वर्जन। नेक्स्ट कन्वर्जन कौन सी है, नेक्स्ट कन्वर्जन है Acetic acid to Acetone, ठीक है। ये लास्ट चैप्टर की हमारे पास कन्वर्जन थी कार्बोक्सिलिक एसिड की, यहाँ चैप्टर एंड हो रहा है काफी हद तक। तो देखो भाई इसमें क्या है, इसमें Acetic acid to Acetone बनाना है। ये आपके पास क्या है, acetic acid, calcium hydroxide selection किया, ये क्या बना, कैल्शियम एसीटेट। तो आप थोड़ा सा यूँ तसव्वुर कर लो इसको, ये हमने पहले भी किया है। आप समझ लो कि आपके पास है सी एच थ्री, दो दफ़ा है ना ये, तो हम ऐसे करते हैं, ये दो दफ़ा है हमारे पास, तो C H three C O O negative, इसी तरह से C H three C O O negative दो टाइम्स, और टू टाइम्स के साथ कैल्शियम की वैलेंसी होती है टू, तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं और इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। तो अगर आपको कन्फ्यूजन होती हो तो आप खोल के भी लिख सकते हो रिएक्शन को, जैसे कि ये दिया हुआ है, यानी इसी चीज़ का एक और, यानी आपके पास ये फर्स्ट मेथड है लिखने का, ये सेकंड मेथड है और ये थर्ड मेथड है। अच्छा, इस मेथड में क्या करना है, तरीका ये है कि आपने सोचा, ये देखो सी ए, यानी कि ये आपके पास है सी ए और सी ओ ओ और ए को यहाँ से ले लो, ठीक है ना। तो क्या निकाला, सी ए सी ओ थ्री, जो बाकी बच गया लिख दो सी एच थ्री या सी एच थ्री और C H three C O C H three C O. ये आपके पास सिंपल सा समझ लें कि हीट करने पर कैल्शियम कार्बोनेट को निकालना है आपने। तो कैल्शियम कार्बोनेट, इसका नाम क्या है, इसका नाम है कैल्शियम एसीटेट, ठीक है। और इस कैल्शियम एसीटेट की हमने क्या की है, हीट के ऊपर समझ लें इसकी डीकैल्सिनेशन कर दी है, कैल्शियम कार्बोनेट इसमें से निकाल दिया है। तो इस अंदाज में आपने ये रिएक्शन कंप्लीट किया है, ठीक है। इसको दो तीन दफ़ा आप राइट कर लेंगे, ये कोई मुश्किल कन्वर्जन नहीं थी, बस इसमें आपको जो फर्स्ट स्टेप है ये ज़रा अच्छी तरह करना है कि कैल्शियम एसीटेट कैसे बनाएं, ठीक है। उसका तरीका यही है कि it is called acid, acetic acid, it is called base. When acid react, react with the base they form salt. तो कैल्शियम एसीटेट एक तरह का सॉल्ट भी है, और ये आपके पास वाटर। तो जो आपने कैल्शियम का सॉल्ट बनाया है इसे हम कहते हैं calcium salt of dicarboxylic acid. तो जो सॉल्ट बनाया है उस सॉल्ट से आपने क्या किया है, Acetone तैयार की है। ये एक सिंपल रिएक्शन था, ठीक है। अगर आपको ये मेरा हिस्सा कुछ नज़र नहीं आया, मैं ज़रा दोबारा से बता देता हूँ आपको कि यहाँ हमने बेसिकली क्या बताया आपको कि जो छुप गया था ये आपके पास एक तरीका है लिखने का, ये दूसरा तरीका है लिखने का, ये तीसरा तरीका है लिखने का सेम कंपाउंड को। अगर थोड़ा सा अगर मैं आपको समझा दूं तो समझाने में कुछ यूं भी हो सकता है, जैसा कि लिखा है C H three C double bond O O, ठीक है, इस तरह से C H three C double bond O और ओ, ठीक है, ये दोनों जुड़ेंगे कैल्शियम के साथ। अब आप इसे क्या करोगे, ये वही है calcium salt of acetic acid, C A C O three में से ये हिस्सा निकाल दोगे, जो बाकी बचा लिखो C H three C H three और सी डबल बॉन्ड ओ, और बाकी बच गया ये वाला हिस्सा यानी कि सी एच थ्री। तो ये भी आपके पास एक तरीकाकार हो गया Acetone प्रीपेयर करने का। यूं भी लिख सकते हो, यानी कि ये आपके पास समझ लो एक और मेथड हो गया, तीन तरीके वो थे, चौथा तरीका ये आ गया। ये जी आपके पास तीन तरीके पीछे वाले जैसे मैंने अभी बताया, वन और ये फिर टू, ये आपके पास थ्री, और जो फोर्थ मेथड है वो आपके पास है जी ये वाला जी, ठीक है जी। अब मेरा ख्याल से उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से आपने करना है। तो यहाँ हो रही है हमारी कन्वर्जन एंड, ठीक है। आप इसमें से देखो, सिंपल सी बात यह है कि अगर आपने ये रिएक्शंस अच्छे तरीके से कर लिए हैं, काफ़ी दफ़ा कर लिए हैं, एक दो दफ़ा में नहीं आएंगे, मुश्किल होगा, भूल जाओगे, लेकिन अगर जो हमने सबसे पहला जो तरीका अख्तियार किया था, जैसे कि ये जो मैंने कुछ कॉन्सेप्ट्स लिखे थे, अगर इन कॉन्सेप्ट्स को आप बेहतरीन तरीके से कर लो तो क्या होगा, ये बेहतर हो जाएगा। अच्छा, इसमें मैं ये लास्ट बता दूं आपको, क्योंकि सर ये वाली बात समझ नहीं आई हमें। कौन सी वाली बात समझ में नहीं आई? ये जो कन्वर्जन है इतना हिस्सा, ठीक है, ये वाला और ये वाला, तो ये वाला कैसे करेंगे, ठीक है। आपको सर ये अच्छा ये हमने किए हैं, लेकिन वो एक्चुअली हमारी बुक में नहीं पूछे हुए। हमारी बुक में ऐसा क्वेश्चन जो थे, जितनी conversions थी तकरीबन पॉसिबल, और ये जो एग्जाम में आनी है वो मैंने आपको करवा दी है। तो पहला टारगेट तो यही है। अच्छा, अब जो बच्चे काफ़ी एंथुजियास्टिक होते हैं, उन्हें चाहिए भाई हमें और भी आना चाहिए, अगर हमें बड़ा मज़ा आ रहा है करने का, क्योंकि it is just like a game. अगर ये गेम आपको खेलनी आती है कि आप दिल में सोचो आज कार्बोक्सिलिक एसिड है, इतने कार्बन वाला, उसको हमने एल्डिहाइड में चेंज करना है, उसके इतने कार्बन होने चाहिए, खुद से बनाया क्वेश्चन, खुद से हल करना है, तो फिर वो वाले तो रिएक्शंस आपकी किताब में नहीं होंगे ना, फिर उसको आप कैसे करोगे? उसके लिए मैं आपको समझाता हूँ कि आपने क्या करना है।
ये जो आपके पास है ना, ये कुछ नोट्स हैं। ये नोट्स मैं आपको वैसे थोड़ा सा गो थ्रू करूंगा, मतलब आपको मैंने सर बताने नहीं है, कभी आप डर जाओ, लेकिन अगर आप में कोई शौक़ है तो फिर ये आप ले सकते हो। और ये मैं अपनी वेबसाइट पे डाल दूंगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, बल्कि जो नोट्स मैंने आपको पढ़ाए हैं, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उनके लिंक्स आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। ठीक है, फिलहाल मैं आपको दिखाता हूँ ये क्या है। देखो इसमें क्या है, इसमें कुछ ऐसा है कि ये जो आपके पास है, थोड़ा सा मैं इसको ज़रा जूम कर देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। देखो ये जो आपके पास आ रहा है ना, इस पर लिखा हुआ है conversion of alkane into other compound. जैसे मैंने अभी आपको बताया कि हम अल्केन से कैसे सारे कंपाउंड बना सकते हैं। तो देखो ये आपके पास है अल्केन, और अगर इसको हम देखें आगे की जानिब तो ये सारे के सारे, थोड़ा सा अगर गो थ्रू कर देता हूँ आपको, मतलब सारा नहीं बताना आपको। ये आपके पास Methane है, इससे आप कैसे बनाओगे अल्काइल हैलाइड, इससे कैसे बनाओगे Ethane. ठीक है, ये कन्वर्जन है, methane into ethane, ethane into methane, कुछ कर लिए हमने, कुछ इसमें और आ रही हैं, तो सारी कन्वर्जन इस तरह से नज़र आना शुरू हो जाएंगी। अच्छा, फिर इसके बाद ये ख़त्म हो जाएगा तो आपके पास एक नेक्स्ट पोर्शन आएगा, जिस पोर्शन में क्या होगा, लिखा है conversion of alkene into other compounds. ठीक है, तो इस तरह से अल्कीन आ जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं अल्कीन के बाद, तो फिर ये अल्काइन से सारे कंपाउंड कैसे बनाओगे, अल्काइन से बनाओगे, फिर उसके बाद आगे चलो, ये आपके पास है अल्काइल हैलाइड, तो अल्काइल हैलाइड से कैसे बनाओगे सारे कंपाउंड। ठीक है, और फिर उसके बाद अल्काइल हैलाइड के बाद आ जाएंगे तो अल्कोहल, अल्कोहल के बाद नेक्स्ट आ रहा है क्या, बताओ भाई जल्दी जल्दी से, ये आ गया जी। तो इसमें आपने करना ही है कि ये है जी एल्डिहाइड से सारे कंपाउंड बनाना। एल्डिहाइड के बाद फिर जैसे सारे एल्डिहाइड पढ़ लोगे तो फिर यहाँ आ जाएगा आपके पास कार्बोक्सिलिक एसिड। तो सारे आपके चैप्टर्स हैं। और फिर ये है जी इंपॉर्टेंट चैप्टर जो बेंजीन का है, तो बेंजीन से आपने बनाना है, बेंजीन से नाइट्रोबेंजीन कैसे बनाओगे। ठीक है, तो ये आपके पास एक हिस्सा है। तो नाइट्रोबेंजीन मतलब ये चलते आओगे तो ये बहुत सारे हैं कि नाइट्रोबेंजीन से एनिलीन, टॉलिन वगैरह वगैरह वगैरह। ठीक है, ये बहुत सारा आपके पास हिस्सा है, इसमें आप देख सकते हो। और फिर चलते हैं मज़ीद आगे, यहाँ पर ही ख़त्म हो जाता है हिस्सा। ठीक है, जो मैंने कहाँ तक लिखा था, यहाँ से, यानी कि डेरिवेटिव ऑफ बेंजीन। अब ये लास्ट पार्ट आता है, ये पार्ट पार्ट बड़ा इंटरेस्टिंग सा है कि इसमें ये गेम चलती कैसे, कार्बन और हाइड्रोजन, जिसमें लिखा है कन्वर्जन ऑफ चेन। ठीक है ना, यानी हम ये कहते हैं conversion of the chain from carbon and hydrogen. ये क्या है, देखो ये आपके पास है कार्बन और ये आपके पास है हाइड्रोजन। ठीक है ना, कार्बन और हाइड्रोजन से स्टार्टिंग लेंगे, फिर आगे जाएंगे, कंपाउंड बनाते जाएंगे। ठीक है, उससे नाइट्राइल्स भी बनेंगे, आयोडाइड्स भी बनेंगे, अल्केन, अल्कीन, अल्काइन, जो कुछ है वो इन चेन में जाएगा। तो ये एक तरह के चेन्स के रिएक्शंस हैं।
फिर यहाँ पर देखो ये क्या चीज़ है, conversion for ascending of series, यानी कि आपने इसमें कार्बन की तादाद बढ़ानी कैसे और कहाँ कहाँ तक बढ़ा सकते हो, कैसे बढ़ा सकते हो, ये आपके पास है। फिर इसके बाद आता है यहाँ पर conversion for descending of the series, मतलब इसमें कार्बन की तादाद घटानी है हमने तो कैसे घटानी है। फिर ये आता है कन्वर्जन ऑफ Ethyl Alcohol, कि अल्कोहल से आपने सारे कंपाउंड कैसे बनाने हैं, क्योंकि अल्कोहल की रिडक्शन और ऑक्सीडेशन बहुत सारे कंपाउंड दे सकती है। और आखिर में आ रहा है कन्वर्जन ऑफ Acetic Acid, यानी Acetic Acid को आप किन किन कंपाउंड में चेंज कर सकते हो। जैसे अभी हमने क्या पढ़ा था कि अगर आपके पास ये है, मैं थोड़ा सा ऐसे बता देता हूँ आपको क्या चीज़, सोडियम सॉल्ट ऑफ एसिड, ठीक है, अगर आप उसकी इलेक्ट्रोलिसिस कर देते हो तो आप अल्केन बना लेते हो, ठीक है, और अगर उसकी क्लोरिनेशन कर देते हो तो अल्काइल क्लोराइड बना लेते हो, और अगर आपके पास sodium salt of acetic acid है तो उससे आप क्या बना सकते हो, एसिटिक एनहाइड्राइड, और एसिटिक एनहाइड्राइड से आगे चलते हो और अमोनिया से रिएक्शन करते हो तो क्या बनेगा। बहरहाल ये एक लंबी चौड़ी बात है। इसमें एक्चुअली ये जो आपके पास गौर से देखो कि कितने आपके पास पेजेस हैं, टेन, तो टोटल टेन पेजेस ऐसे हैं कि अगर आपको थोड़ी बहुत ऑर्गेनिक की समझ है और आप फिर टेन पेजेस को पढ़ते हो तो समझो पूरी की पूरी जो organic Chemistry आपने पढ़ी है सेकंड ईयर के अंदर वो सारी सारी इसमें आ जाएगी, ठीक है। तो जो स्पेशली अगर कुछ conversions पढ़ रहे हैं, अगर इंडियन स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं मेरे पास, वो भी क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं, तो उनकी जो केमिस्ट्री है उसमें अमाइड्स का भी तज़किरा है, मतलब नाइट्रोजन के डेरिवेटिव्स का भी है। तो हमारे पास ज़्यादातर यहाँ पे नाइट्रोजन के डेरिवेटिव्स नहीं थे, तो नाइट्रोजन इसमें शामिल नहीं है। बाकी जो बेसिक चैप्टर है मैं आपको बता देता हूँ, कभी आप कंफ्यूजन ढूंढते रहें तो इसमें हमारे पास सिंपल जो कंपाउंड्स हैं वो अल्केन, अल्कीन, अल्काइंस है, और फिर उसके बाद जो है ना बेंजीन है, तरतीब से पढ़ रहा हूँ मैं अपनी, ठीक है। और फिर उसके बाद बेंजीन के बाद आता है अल्काइल हैलाइड का चैप्टर आ जाता है, फिर उसके बाद अल्कोहल फिनोल ईथर आ जाता है, एल्डिहाइड कीटोन आ जाता है और कार्बोक्सिलिक एसिड आ जाता है, ठीक है। एंड आई थिंक सारे हो गए। तो ये सारे के सारे मौजूद हैं। इसमें अमाइड्स, नाइट्रोजन के कंपाउंड या सल्फोनामाइड्स वगैरह नहीं शामिल। ओके, काफ़ी लंबा लेक्चर हो गया है। मैं आपसे पहले भी कह रहा हूँ कि इसको पढ़ने का तरीका यही रहेगा कि आप कोशिश करो कि चंक्स में पढ़ो, आहिस्ता आहिस्ता पढ़ो और इसको बार बार लिखो समझदारी से। ये जो आपको मैंने नोट्स बताए हैं लास्ट के अंदर, ठीक है ना, ये नोट्स मैं फिर इंशाल्लाह आपको अपनी वेबसाइट पे डाल दूंगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। यूट्यूब से भी अगर चल रहे होंगे तो आपको ये सारे नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। ये नोट्स जो हैं ये आपको थोड़ा सा मैं ऐसे दिखा देता हूँ, ये कुछ इस तरह के हैं। इसमें बहुत सारे रिएक्शन हैं, टोटल टेन पेजेस हैं और टेन पेजेस जो हैं फिर वो बड़े फ़ायदेमंद हैं, ठीक है। तो।
चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर लो, दूसरों को शेयर कर दो ताकि उन तक भी मैसेज पहुंच जाए, उनका भी फ़ायदा हो जाए। फ़ायदा सबका चाहोगे तो आपका फ़ायदा भी होगा, ठीक है जी। तो ख़त्म करते हैं अपना लेक्चर, मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में। अगर आपको किसी किस्म के दूसरे कोई इस तरह के मामलात की या ऐसे कोई रिएक्शंस की समझ नहीं आती है और आप पूछना चाहते हैं तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछा करें। और अगर कोई ख़ास किस्म के आपको चैप्टर्स पढ़ने हैं या कोई रिएक्शंस के बारे में बात करनी है तो वो भी सलाह दिया करें, ताकि अगर उस पर टाइम जैसे निकलेगा तो उन पर ज़रूर बात करेंगे। तो अब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।